चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हुदक चन्न ने तंदूल पुस्प कैचर सुधीब सुधूब फालार्ग दवल मंगल दान रवाकुलेदी निरेदी नाथ में हम्यजेद आईएगा वो उम्री मिश्री चित्तामनी पार्ष्ट दढ़ने इंद्र पत्माति माता है भक्तिया रातना है अर्गम निर्वपाम्ती स्वाई मरी कर दो बस इसका पेश कम कर देना पेश खतम मंगलम भगवान बीरो मंगलम गोत्मोगडी मंगलम कुन कुन दार्तियों जैन धर्मों स्कु मंगलम लहर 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 आए के सरिया जंडा जिनमत का हो जी हो जी के सरिया जंडा जिनमत का के सरिया जंडा जिनमत का हो जी गुरिय चिंता मनी पार्शुनात भगवान की आईएगा दोजारोगन के साथ आज के कारिकरम का सुभारम और के चानिक ये ज कहले घंडा चाहिएbaumता जिनमत का लिए जैनिहत है जंडा भुश्यश्य आईएगा भवन उदगा पहले ये परदान जैन समाज नभीन सादरा स्रीमान नीरच जैन जी एक बार जोरदार तालीब है जादे नीरच जी के लिए परदान जैन समाज नभीन सादरा आईएगा परदान जी के साथ में जैन मिलन परिवार नभीन सादरा के सभी सदस्य आजा है उदगाटन के लिए जैन मिलन साथ में बत्ती के साथ में जैन मिलन आक है भक्ती के साथ में मां की ये भक्ती दिक्ती मां की ये भक्ती करी मां की भक्ति करने चरी जैन मिलन जैन मिलन जैन मिलन धर्ण घजा हात में मां की भक्ति तो करने चरी मां की भक्ति करने चरी हालो हालो आगे जाओ आप चित्र अनावरण के और आईएगा मां पद्माबती के चित्र अनावरण स्रीमती जोती जैन स्रीमान पंकत जैन जी नवीन साधरा वो किरपया बीच की बेदी पर आजाए भगवान पार्शनात के चित्र अनावरण के लिए स्रीमती रीमा जैन स्रीमान गौरव जैन सुवास पारख मेरी आवास सुनने है तो किरपया आते जैन भगवान महबीर के चित्र अनावरण के लिए स्रीमती नेहा जैन स्रीमान दिनेज जैन माँ पत्मापती लाल बंदिर वाली वाता के लिए श्री मतिस सिल्फी जैन श्रीमान सचीम जैन संकर नगर पहुच चुक है वारे बीच कौन कौन आ गए है चलिए आज के मंच का पूरे ही मंदिर के आपको दर्शन कराते हैं बुलिए का चिंता मणी पारसुनाग भगवान की बुलियपिस्व प्रभु भगवान महाबीर स्वामी की लाल मंदिर वाली माता की भुंचा वाली माता की वलाई चत्र वाली माता की दिखाल वाले बाबा की आईए उबिरी मैया ने सुनके पुकार खोल दिया द्वार अपना मंगलम भगवान वीरो मंगलम गोत मौगडी मंगलम गुंगुंगा त्यो जेन धर्मोस मंगलम मेरे बाबा ने सुनके पुकार खोल दिया द्वार अपना मेरे बाबा ने सुनके पुकार खोल दिया द्वार अपना मेरे बाबा ने खाल वाले रे चांदन पुर वाले रे मेरे प्रभु जी का सच्छा दर्वार खोल दिया दर्वार चलिए बागी आप नीचे आजाएंगे सभी सबसे पहले महीला जैन मिलन नवीन साद्रा द्वारा कनिस्का जी अगर मेरी आवास सुन नहीं है तो किर्पया मंज़ पर आजाएंगे कनिस्का जी स्रीमती कनिस्का जी कनिस्का जैन कनिस्का जैन कर्पया मेरी आवास सुन रहे हो तो कर्पया स्टेज पर हैंगे तो कि मुझे पर आप अब कर देखेंगे ज़ेवा यह मैं अब तो यह जो को मैं पांगे जो जो कि मिलन की और से मैं अमत्रित कर रहा हूं सारी कर्पी को किर्पया मंस पर आएं सारीका जी सारीका जी और पूजा जी आगे के कारिकरम की रूप रेखा बच्चों के द्वारा जो सुन्दर कारिकरम है यहाँ पर उसके लिए सारीका जी और पूजा जी आप सभी को मेरा सादर जैजिनेंद्र मैं सारीका जैन आप सभी को मेरा जैजिनित, मैं पूजा जैन आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ जैसा कि आप सभी को पता है किसी भी संस्कृति की एक विशेष्टा होती है तो हमारी जैन संस्कृति में भी किसी भी शुबायोजन के पहले हम अपने इश्ट से मंगल कामना की परंपरा करते हैं आईए आज की इस महोस्तक की शुरुवात के पहले हम अपने पाश्णत भगवान और पद्मावती माता से प्रात्ना करते हैं कि हे प्रभू, हे मा, केवल और केवल आपकी वंदना रूपी पवित्र भावना हमारे उर में हो, हमारे अध्रों में हो तो चलिए इसी मंगल कामना के साथ हम मंगला चरण का क्रम आरंभ करते हैं मैं कनू जयन से अनुरोद करूंगी वो किर्पया करके स्टेज पर आए वो कि वो कि वो अनुरोद करना है जे गुरुवरं देखो सारा जहां है गुरुवर की शर्णम जे नम जये तुशात नम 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 वन्दी जिन्दम्, वन्दी जिन्दम्, वन्दी गुल्गं, जे नम् जय तुशाति नम् महिला मिलन की सभी वेरावना स्टेज पर आ जाए महाविर स्टूती के लिए महाविर प्रभू के चल्णों में, श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम महाविर प्रभू के चल्णों में, श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम उन्हे के आदरिशों को अपना जीवन की जोती जगाएं हम महाविर प्रभू के चल्णों में, श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम तब सैयं में शुब सादन से आरादे चल्णे आरादन से बने मूं विशारों से सहसा अबे आत्म विजय कर पाएं हम महाविर प्रभू के चल्णों में, श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम ब्रड निश्रानियम निभाने में ओ प्राणि बली प्राणि पाने में मजिर मूत्सि मनों बल्ले हो ऐसा कायर ना कभी न लाएं हम महाविर प्रभू के चल्णों में, श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम प्राणी प्राणी सेह में त्री सजे इश्या मत्सरे अभी माविर प्राणी प्राणी सेह में केहनी करनी इक सार बना तुलसी तेरा पठवाएं हम महाविर प्रभू के चल्णों में श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम श्रद्धा के कुसों में चड़ाएं हम जैबुली महाविर भगवान की जै ये बच्चे आपके सामने एक छोटी सी इनित दिनाटिका लेके आ रहें मैं जाओंगे आप लोग जोरदार तालियों के साथ बच्चों का उस्साह बढ़ाएं ये छोटे से नने नने कलाकार हैं जिनके ननन नहीं पाऊं जब स्टेश पर ठीरकते हैं तो सारा अलम अधोश हो जाता है तो ये हमारे मास्टर कलाकार अब आपके सामने एक बहुत सुन्दर प्रस्तुति देश कर रहे हैं आप सब इनके लिए जोरदार तालिय बनाएं बजाएं ताकि इनका जोश बढ़ सकें सब्सक्ता करा अब करके सामने प्रस्ता है कि आठाइचा में डोट उनता है भाराज नो मेरो पढ़जने है यह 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 जो हुपारत नाज को मनेवादू तो हाँ विराज सावलिया तो हाँ विराज सावलिया ओ पारत ओ पारत नाज के दर्शन कर लो दिखर विराज सावलिया विराज सावलिया गौतन स्वामी के जर्णों की महिम बड़ी निराली चन्द प्रभू की शीतर चाया पवंच ने मत बाली प्रभू की शीतर चाया पवंच ने मत बाली चन्दिर से निकन पड़े पिर पारत नाज के दर्शन कर लो दिखर विराज सावलिया वारत नासे को मनवातू मिझे आव राजे का वलिया पाश्ठभु के चर्डों में सुख आनंद ही बरते इस आनंद को पाने को तो इंद्रदेव भी तरते विस्यानत को पाने को तो इन देव भी करते नरत नहीं बशुगती न होना नरत नहीं बशुगती न होना जो बंगरेत बार बारत ये ओ पारत नात को मन वा ढूंडे कहां विराजे साहलिया पारत नात को मन वा ढूंडे कहां विराजे साहलिया ओ पारत नात की दर्शन कर लो शिखर विराजे साहलिया पारत नात की दर्शन कर लो शिखर विराजे साहलिया पारत नात की दर्शन कर लो शिखर विराजे साहलिया पारस नाति के दर्शन कर लो शिखर विरादे का वलिया पारस नाति के दर्शन कर लो शिखर विरादे का वलिया थोरा बालूडा जोवे है थोरी वाड मता जी मोरी अरेज सुनो तोरा बालूडा जो वे है थारी बाट मता जी मोरी अरज सुनो जुम जुम करता पधारो मारा मता जी तू जुम जुम करता पधारो मारा मता जी तू जग जननी मा तू दुख हरडी सोहन भाक्ती करेरे का पार मता जी मोरी अरज सुनो सोहन भाक्ती करेरे का पार मता जी मोरी अरज सुनो जूम जूम करता पधारो मारा माता जी जूम जूम करता पधारो मारा माता जी बच्चों के लिए जोरदार दालिया हूँ एक वार जोरदार दाली दन्ने मुन्ने बच्चों के लिए आपके ही परिवार के बच्चे बहुत सुंदर जैन जी सुवास पारक अखंड जोती के लिए सरीमति संगीता जैन जी सरीमान मनोज जैन जी सुवास पारक सरीमति सारीका जैन सरीमान अदूल जैन जी सुवास पारक मैं स्वागत टीम जान रोद करवा करवा करपे आये स्वागत तरेस माइक लेला, माइक लेला, तुम्नू, यह स्ट्रेंड न मुझे देग। यह स्ट्रेंड न मुझे देग। अभी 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 सरफ दीप्रेजिनल्ड वाले यहां पर आए ऐसे मैं ना बस्ट कर दिया करो है पार्स्वनात भगवाने की जै आना जाना बस तरूना हूँ भुलिये पंच परमेश्टी भगवाने की जै अरे लिए धर्डेंद्र पद्वावती माता की कि जै बुलिये लाल मंदिर वाली माता की जै बुलिये नभीन साधरे वाली माता की जै कितुने दिनों के बाद है आई बगतो पावंदिला कितने दिनों के बाद है आई बगतो पावंदिला अब आभी जाओ ए महारानी तेरी हमने आस लगाई कितने दिनों के बाद है आई बगतो पावंदिला अरवं तो भगवंद इंद्र महिता सित्धास से देश्वरा अचार्या जिन सास्टों रभिकरा पुरुजा उभाद्याएका सीसी तांत सुफान का मुनिवरा प्रत्या रादिका पंचयते परविश्टिनों प्रतिदिनों गुरुवंद दे वंगलम गुरुवंद दो बंगलम गुरुवंद दो बंगलम शित्वी दिनों के बाद है आई बगतो पावंदिला इतने दिनों के बाद है आरी वक्तों पावर भेला आईये मनों जी और अपुर्दी परिवार साही दौनों हाथ लगा लो सब हाथ लगा लो एक दूसरे को ओम्री अज्यांति मिर हरम दीब गम ब्रजले आवि अब आभी जाओ ये महारामी तेरी हमने जोते जलाई कितने दिनों के बाद है आरी वक्तों माहर बुलिय चिंतामनी पारशुनात भगवान की बुलिय धरनेंद्र पद्मा वती माता की और बहुत दिनों से महरत में लगते हैं हर वर्स जब पता लगता है जैन मिलन द्वारा जैन मिलन परिवार द्वारा नवीन सादरे में एक आरी करम होने जा रहा है तो सभी बच्चों का आस लगती है कि हम भी उसमें पार्टिस्पेट करें एक बार जोरदार ताली बजा दे सभी बच्चों के लिए ताली बजा दो ताली में कोई टैक्स तोड़ी लग रहा है आप ही के बच्चे है हम जिस वीव के शासंगाल में रहते हैं उन्हीं के दिये के हुए संदेश जीओ और जीनों दो को प्रस्तुत करने के लिए हमारे छोटे छोटे बच्चे यहां पर आपके सामने आ रहे हैं हमारे जैंदर में जीव दिवाय का क्या महत्व है यह सभी को पता है पर बहुत सी ऐसी चीजे हैं जो हम जानते हुए भी हम गलत करते हैं तो आज इस नाटिका के द्वारा आपको एक छोटा सा मेसेंज देना चाहते हैं आप सब नाटिका को ध्यान से देखें और तालिया बचा के बच्चों का एक प्रोसान कर दीजे जैजी अब जो आगे की रसम होंगी उनके जो भी हमने एक तियार करिया हैं सारे जब चोला सबनपन और जो शिंगार वगरा हैं वो हमारा एक रसम कारालिया है महां से आप लोग प्राप कर लें और उसके बाद हम उसके आई की रसम करेंगे तो अभी तक जो हमारी रसम हो चुकी है द्वजा रोन की सुक्माल जी की और भवन दुकाटन की वो भी पहले ले सकते हैं इसके बाद जो रसम होंगी एक तो मंगल कलश थापना है वो श्रीमती कवीता जैन शी नरेज जैन वो अपना रसम ले ले वाँ से उसके बाद हम उसको शुरूबात करेंगे चोला सवनपन में श्रीमती रोजी जैन श्री दीपक जैन श्रीमती ममता जैन श्री परवीन जैन श्रीमती अर्चना जैन श्री राजकुमार जैन ये लोग अपनी रसम ले ले वाँ से उसके बाद हम इस पर गुराम के बाद उनकी रसम कराएंगे जी के लिए तो कह रही हूँ जल्दी से त्यार हुई है अरे क्यों जिनी चिक-चिक करती हो चलते हैं अभी रुख जाओ ज़रा नहीं आप अगबार ही पढ़ते रही है अब तो मुझे बात ही नहीं करनी है आपसे हेलो अंकल हेलो आंटी जेजिनेंद बेटा हेलो जेजिनेंद आंटी आंटी अंकल मेरा कल बर्डे है तो मैंने बर्डे पार्टी और्गिनाइज किया है तो आप प्लीज विरल और सामवर विगो कल शाम छे बजे मेरे बर्डे पार्टी में पेश दीजेगा बेटा हम आप भेज देंगे इन दोनों को तुम दोनों को मेरी बर्डे पार्टी में आना है फिर हाँ हाँ हम आ जाएंगे ओके बाई मम्मी क्या हम उसकी बर्डे पार्टी में जाएं हाँ बेटा चाओ वाओ आज तो मजा ही आ गया तेरी बर्डे पार्टी में इतना बढ़िया खाना था मैं बता नहीं सकता थैंक यू बाई हम चलते हैं अरे रुको रुको तुम मेरे बर्डे पार्टी के रिटन गिफ्स तो भूली गये मैं अभी लाता हूँ ये लो ये लो ओके पाई थैंक यू अस तो बर्डे पार्टी में मजा ही आ गया हमने बहुत सारी डिशिस खाई बेटा ऐसे क्या क्या खाया आपने मम्मी हमने बिर्यानी कबार होट डॉग और काठी रोल खाया बेटा ये आप क्या बात कर रहे हो ये सारी तो मासा हारी चीज़े है नहीं मम्मी पर मासा वेच था बेटा फिर आप भोजन के लिए ये कैसे शब्दों का प्रियोग कर रहे हो हमारे यहां बिर्यानी को वेच पलाओ कहते है जिसका मतलब है सब्जियों के साथ पका हुआ चावल जबकि बिर्यानी तो मास के साथ पका हुआ चावल होता है और यहीं नहीं कबाब को बोलते हैं सब्जियों की टिक की जबकि कबाब तो भुनावा मास होता है तो आप भोजन के लिए ऐसे शब्दों का प्रियोग कैसे कर सकते हो हमारा जैन धरम इन सब शब्दों का प्रियोग करने की अनुमती नहीं देता है पापा ये वेज़े क्या होता है क्या ये पेड़ पर लगता है पेटा ये तुम कैसी बाते कर रहे हो एक का मतलब होता है मुर्गी के अजन में बच्चों को पका कर खाना और एक तो हमेशा से ही नॉन्वेज होता है अच्छा पापा ये सब चीजे छोड़ो ये देखो मेरे टर्न गिफ में कितना सुन्दर बैग मिला है अरे बेटा ये बैग तो लेदर का है नहीं पापा बैग तो बैग होता है और देखो ये कितना चमक रहा है बेटा क्या आपको पता है चमडे का बैग पर्स बेल्ट ये सब कैसे बनते हैं इन सब चीजों के लिए जान बरु की खालो को खीचा जाता है उनको रगड रगड कर उनमें चमक लाई जाती है और हमारा जैन्धर चमडे से बनी वस्तों को प्रयोग करने की अनुमती नहीं देता और बेटा कभी आपने चमडे बनते में देखा है बेटा कितना भ्यावे दिशे होता है वो कलेजा काप उठेगा आपका अगर बूजर खाने की दिवारे शीशे की बनी हो तो मास तो क्या शाका हार भी गले से नीचे ना उत्तेगा आओ बेटा तुम्हे कुछ दिशे दिखाते है अरे बच्चो कैसे हो कहो कुछल मंगल तो हो ना कहो कैसे दिन कट रहे है कैसी कुछल दादा जी हमारे दिन तो बहुत मुश्किल से कट रहे है क्यूं क्या हो गया क्या बताओ दादा यह जीवा लो लोपी दुष्ट मानव अमें प्रदीक्षन निगलता जा रहा है हाँ मौसी अब मानव से बचने का कोई उपाई ही नहीं रहा यह मानव इतना क्रूर और पाश्वेग होता जा रहा है कि धर्म क्यार में अपनी वाश्णाओं की रूती कर रहा है हाँ बेता बिलकुल कोई भी भगवान बली के नाम पर हत्या को स्विकर नहीं करता दुनिया के प्रतीक जीव समान है मानव को उसे नश्ट करने का कोई अधिकार नहीं हाँ दादा आपका कहना बिलकुल सही है पर हमारी मता कौन समझेगा हमारे साथ तुम्हे बस बुरा सलूख करते हैं सिर्फ शेंबू के लिए ये दरिंदा मानव हमारी आखों में बिनेगार देता है और फिर हमें सदा के लिए अंदा घर देता है कितना कुरूर है इंका धंधा तुम्हारी बात सुनकर तो मेरा कलेजा फट रहा है चीकू मेरी सिलू बेटी गर्बवती थी कुछ दुष्ट मनुष्यों ने बुलाया पर्ष के लिए उसकी जान ले ली उसकी जान ले ली वो कैसे अरे बेटा मानव के समान स्वार्थी शायद इस पृत्वी पर और कोई न होगा इस निर्दई ने हांटर से पीट पीट कर उसका गर्ब गिरा दिया और और फिर मालू मैं उसे क्या किया क्या किया उसने प्रसंफ पीड़ा की समय ही मेरी बेटी की जमड़ी नोच ली उस समय मुझे ऐसा लगा किसी ने जैसे मानवता का मुखोटा ही नोच लिया हो और पता है मेरे साथ क्या होता है मुझे करीदने चार्ग रखका जाते हैं और मेरे कान पकड़कर पिंजरे से भार खीच लेते हैं मैं बिचार क्या करूँ आखों में आशु दिये अपने साथियों को देखता रहता हूँ पीचरक पर मेरे साथियों की आखों के सामने ही मुझे पेट से काटा जाता है मेरे पैर अलग किये जाते हैं मेरे पंकों को बगड़कर मेरे सेरीर से खीच लिया जाता है निर्दय निर्मम क्रूर इंसानों को मुझे पर दया आनी तो दूर रही मुझे इकटता तड़पता देखकर वे तो घुश होते हैं ठीक कहते हूं भाई सवाल यह है कि जब अपनी बारी आती है तो इंसान रोता है लेकिन जब मुर्गा या बग्रा खाने की इच्चा होती है तो निसा हाई प्राणी को काट कर काता है मुझे तो पहले खिला खिला कर मोड़ा किया जाता है और फिर मेरी गर्दन पर धीरे धीरे छुरा चला कर मुझे हलाल किया जाता है क्योंकि कहते हैं कि मैं जितना दीरे दीरे हलाल किया जाओंगा मुझे जितना ज्यादा तकलीफ होगी मैं उतना ही श्वादिश और पॉस्टिक हो जाओंगा ऐसी वेदना ऐसी पीड़ा आकिर एक जीव दूसरे जीव को दे कैसे पाता है यही तो मेरा हाल है यह मानम मुझे देवता कहता है दूद पिलाता है नांग पंचपी पर मेरी पूझा करता है और फिर सुन्दर बैट के लिए फेर पर ठोकर मेरी चम्रे खीच लेता है हमारे अंडों को यह मानम शुचाकारी अंडा केकर बोले बाले लोगों को मुर्ग बना कर उन्हें खिला देते हैं क्या अंडा और शाकार ये कैसे मुम्किन है अब जरा मेरी भी व्याथा सुनो मैं किसी का बुरा नहीं सोचती मैं कभी कभी किसी से कोई चाहत नहीं रखती मुझे मुझे आप जो रुखा सुखा देते हूं वो मैं खा लेती हूं मेरा दूद मेरा मूत्र और मेरा गोबर सब मानव के फाइदे के लिए हैं कुछ लोग जरा से पैसे के लिए मुझे खरीब लेते हैं उनके उनके थोड़े से फाइदे के लिए कितनी तक्रीफ सहन करती हूं मुझे कतल खाने बेच देते हैं चार दिनों तक मुझे भूखा रखा जाता है ताकि हीमो गोबिन कलकर मेरे मान से चिपक जाए मुझ पर गरम गरम पानी डाला जाता है मुझे कटोड़ता से पीटा जाता है ताकि मेरी चमड़ी असानी से निकाली जा सके मैं कादर निगाहों से देखती हूं शायद शायद इन कसायों के मन में मनुष्यता का जनम हो जाए लेकिन मुझे कोई बचाने नहीं आता और मैं अपने प्राण त्याद देती हूं इस पावन भूमे पर कोई ऐसा नहीं है जो धरम और कानून का पालन करके मेरे प्राण बचा सके मानव द्वारा क्रूर अत्याचार को देखकर मैं मैं श्राप भी नहीं दे सकती क्योंकि मैं मा हूँ क्योंकि मैं मा हूँ मा प्राण बेदर दी इसे काट दिये अंगारों में जिस्म जलाया है इंसानों ने दुनिया में क्यों ये आतंक मचाया है ओ वीर प्रभू तेरे शासन का सौभाग्य तो हमने पाया है पर खुद अपने ही हाथों से इस नहमत को धुकराया है जिस मा की आखोंने तेरी करुणा का रस बरसाया है उस मा के नेनों से हमने पीडा का नीर बहाया है इंसानों जोरदार ताली हो जारी जी बच्चों के लिए ये धरती फट जाएगी और अंबर गिर जाएगा ओ वीरा एक बार बचा ले तू मानवता फिर जिन्ना करना पेम को यूशर मिन्ना कर ओ वीरा फिर राह दिखा दे तू वीरा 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 बच्चो आपने ये दृष्षे देखा कितना भेयावे था हम उस वीर के साशनकाल में रहते हैं जहां शेर और गाय एक साथ पानी पीते है पापा क्या इन पशु पक्षियों को बचाने के लिए महवीर भगवान दोबारा से जनम नहीं ले सकते बेटा जब जब धर्ती पर धर्म की हानी हुई है तब तब धर्म की स्थापना के लिए मापुर्शो और तिर्थंकरों ने अफतार लिया है और जनमानुष को नव्जागरन का संदेश दिया है भारत भूमी के प्रकरत पस्वी, कठोर सादक, मावी स्वामी के लगुननन, संच शिरोमणी अचारे श्री विद्या सागर जी महराज का इस पंचम काल में अफतरन हो चुका है पापा इतना बड़ा नाम नहीं बेटा, हम इनको छोटे बाबा भी कहते है मम्मी, इन्होंने पशु पक्षियों के लिए क्या क्या किया है बच्चो, अचारे जी के नेतित में, देश के कही राज्यों में, दयोदे गउशाला का निर्मान किया जा रहा है जहां कत खाने जाने वाले जीवों के संरक्षन वा संवर्धन का प्रभंध किया जा रहा है अच्छा मम्मा उन्होंने इतने सारे काम करे है हाँ बेटा, उन्होंने इतने सारे काम किये मम्मी पापा आज से मैं त्याग लेता हूँ कि मैं पशू पक्षियों के चमडे से बनी किसी भी वस्तू का प्रयोग नहीं करूँगा और मम्मी मैं भी नियम लेती हूँ कि मैं खाने के लिए गलत शब्दो का प्योग नहीं करूँगी बहुत अच्छे बेटा देखा आपने जब ये छोटे बच्चे ऐसा नियम ले सकते हैं तो हम क्यों नहीं जीव दया पालो सदा इंसानों दिन रेन जीव खात जो भी करे कभी न पावे चैन पढ़ की बीड़ा देखके भर जावे ये नैन सब जीवों को शरन दे वहीए सच्चा जेन वहीए सच्चा जेन वहीए सच्चा जेन जेयनदार में की जेयन पर ज़ोरदार तालिवे के लिए अजो कि लिए अधि शुपारी स्टिर्पीडमाब Chikum प्रकित नुए प्रीन आप मह जून परिएं यारासो रुपे हमारे प्रदान जेहन जेंद परिवार के स्टूनी वाई जी अतुल जेहन जी ने भी 500 रुपे परदान किये इन बच्छों के लिए बहूं सुन्दर यहाई जेंद जी पांसो रुपे बच्चों के लिए एक बार जोरदार ताली बजा दिये बहुत बहुत धन्यवाद देखिए बच्चों की बहुत मैनत होती है और एक साल से सोचते रहते हैं कि कम जैन मिलन परिवार द्वारा वो कारी करम होगा और मैं भी पार्टी स्पेट करूँगा तो यह सब बच्चे इंतजार करते हैं पूरे साल आईए का इन से लिए इन बच्चों का उस्साश जरूर बढ़ा है और पूजा जी और कौरे बच्चों के लिए सारी का जी इतना सुंदर कारी करम जो आपने देखा यह एक दो दिन की तैयारी नहीं होती हमारा पूरा महिला जैन मिलन अपने अनेख बच्चों को इखटा करके और यह इस्तनी अस्ची कारी करम को वो पेश करता है मैं दिल से इनका स्वागत करता हूँ उसके बाद दिगंबर जैन समाज से मंत्री जी धनकुमार जी एवम समस्त कमैटी और परधान निरज जैन जो भी आए हुए है सब का हम हिर्दय से अवार परगट करते हैं डोक्टर नहया शुक्र और डिस्पैंसरी से डोक्टर मनीश्त नेजा और बीपियस तोमर ये भी हमारे बीच पदार चुके हैं हम इनका भी इर्दय से स्वागत करते हैं और भाई मुकेट जैन ये भी हमारे बीच पदार चुके हैं हम इनका भी इर्दय से स्वागत करते हैं इंद्रापुरम से भाई अशोग जैन ये भी हमारे बीच पदार चुके हैं, हम इनका भी इर्दे से स्वागत करते हैं, समय का अभाव, इन सबसे छमा मांगते हुए, और कारिय कर्म को आगे बढ़ाते हुए, आगे मेरे से आगे, भाई संजे जी आईएगा, बहुत बहुत धन्यवाद, ग्यारा सो रुपे, स्री दिगंबर जैर मंदिर नवीन सादरा के मंत्री जी, स्रीमान धनकुमार जैन जी की ओर से, इन बच्चों के लिए ये पुरुषकार दिया गया है, ये लिजी, बहुत बहुत धन्यवाद, और आगे चलते हैं बहुत सुंदर, जो दर्वार सजाया है, इसमें कुछ बांगलिक किरिया हैं हमारी, अभी नहीं हुई है, आईएगा, उनकी ओर चलते हैं, उसके बाद बच्चों का फिर एक कारिकरम, और उसके बाद कुछी छड़ों में रूपेजी हमारे बीज पहुचने वाले हैं, और आपके सबक्चाज, बहुत ही सुंदर-सुंदर, नहीं नहीं भजनों द्वारा, यहाँ पर आज प्रस्तूती होगी, आईएगा, और अगली रत्मों के लिए, मैं मंत्रित करता हूँ, मंगल कलस के लिए, स्रीमती कवीता जैन, नरेज जैन, एन सत्रा, चोला समरंपड के लिए, स्री रोजी जैन, दीपक जैन, चलिए, कलस, कलस इस्तापन करते हैं, छे हैंना, कौन-कौन, मंगल कलस वाले कौन-कौन है, एक यह, छे कह रहे हैं, आपो सबको बुला लो न, एक साथ हो जाएंगे, मैं अगले रसम करता, मंगल कलस के लिए, स्रीमती कवीता जैन, नरेज जैन, सिद कलस के लिए, स्रीमती स्वीटी जैन, आदित्य जैन, आचार्य कलस के लिए, स्री राकेश जैन, लव जैन, उपादय कलस के लिए, स्री सागर जैन, सुपत्री स्रीमती सभीता जैन, सादू के लिए श्री गुर्माला जैन, श्री रमेज जैन, आप सभी को आमंत्रिर करता हूँ, किरपया जल्दी जल्दी आएं, और श्रीर के नाम यहाँ पर हमारे परदान जी ने बोले है, किरपया सभी आजाएं, मंगल करस इस्तापन करने वाली महिला आजाएं, सभी, केस जैन, और हमारे बीच में, क्रिशन नगर से, स्री संजीव जैन, और रजनी जैन जी भी आचुके हैं, मैं भाई पंकजी से नरोद करूँआ, वे किरपया आएं, और हमारे सम्मान गर्याण करें, यह मंगल कलस वाले वाओ, श्री चिंतामणी पाश्ना धनींद्र पत्ममती माता यह भक्तिया रात्नाएं, मंगल कलस इस्तापिया आवी, गोड़ा स्केल देदो, और हमारे आओ, सब मिले आओ, और हमारे आओ, सब मिले आओ, इंद्र भी आओ, इंद्रामी भी आओ, इंद्र भी आओ, इंद्राली भी आओ, मंगल कलस सजाओ मारा साथी, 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 और गोध बराए के लिए मुख्या गोध बराए गी, स्रीमती अर्चना जहन, स्री राजकुमार जहन पंच्सीर गारन, किर्पियावे आए, और जितने भी रिसम करते हैं, किर्पिया रिसमकहराला हमारा बनाऊए, वो अपने रस्मों को समान वहां से लेते हैं स्री मति रोजी जैन, स्री दीपक जैन पुरेश्ट स्री मति रोजी जैन, दीपक जैन, जहां कई भी हो करपया, स्टेज पे आएं स्री मति ममता जैन, परवीन जैन, जागरती इनकलेव मनो जी जोड़ा समय का अब आओ के कारण, हम 4-4-5-5 जैनों के नाम अलाउंस कर रहे हैं किरपेवे जल्दी जल्दी आके अपने रस्मों को पुरा करें जिन्वानी स्थापना के लिए स्री मति रमा जैन, स्री दीपक जैन, सुबास पार्क जिन्वानी स्थापना पाके सिंगार के लिए स्री मति प्रीती जैन, संजे जैन स्री मति साची जैन, स्री अमीच जैन, स्री मति नेहा जैन, स्री शेंकी जैन श्रीमती शुरूती जैन श्री निती जैन वे कर पर रसम काराले से अपना अपना समान प्राप्त करके रसम के लिए आए आपना समान पॉत क्वाप्त करें शुरूक है थाव जैन वे कर प्राप्त कर दाएम ना करा थे आपना अपना फाल एक है अगयो है यह और यह आपिसको पर देख समाना प्राप्त करता हुआ है जिन्वानि स्तापना स्रिमति रम्हा जैन श्री दीपक जैन माहकर स ταउल आरक जैन स्रिमति पृत जैन सभी स Tara को वनिवंधि आगकी जैन भली थर्णे इंद्र चाहिं ट्माव थी वेद्वाथ सकर ट जैन आउरी सुहाग मेनारी मंगल गाउरी आएंगे सभी माता जी का सुंदर सेंगार जैन मिलन परिवार जो कि हर वर्वश की वाती इस बार दसभी बार ये भक्तियाराणना वाईएगा सभी परिवार मिलकरके माता जी का सिंगार कर रहे हैं आउरी सुहाग मेनारी मंगल गाउरी हाओ री जो हागने नारी हाँ पहल जाओ री अद्मवती माता को रूब सजाओ री अद्मवती माता को रूब सजाओ री सुन्दर कायामा को वस्त्रे पेनाओ जी सुन्दर कायामा को वस्त्रे पेनाओ जी जै बुर्च नेरी की जो मेरी उड़ाओरी अपनी जो मेरी आभी खुम सजाओरी पूल माला सुन्दरे कोया को छोने चादी के आभूसने बनाओरी जोने डादी के आभूसने बनाओरी सब्सक्राइब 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 हाओ री सुहाग नारी पंगा लगाओ री हाओ री सुहाग नारी पंगा लगाओ री पद्मवती माता को खूब सजाओ री करते देवें पंगा है कि यह री प्राइब करें किरी प्राइब थोड़ा जल्दी जल्दी करें और अगले मागे शिर्कार के लिए स्रीमती रितु जैन, स्री मनोज जैन आगे बढ़ते रहे स्रीमती रहनु जैन, स्री दीपक जैन स्रीमती सुनीता जैन, स्री बविश्य जैन स्रीमती रूची जैन, स्री परवीन जैन स्रीबती ऑ्टेंज एंसरीश जीदें माथे पे माता के बिंदिया लगाओ रे माथे पे माता के बिंदिया लगाओ रे माग में तुमी के सिंदूरी मराओ रे माग में उनी के सिंदूरी मराओ रे अपने सुहाद को अखड़ बदाओ रे अपने सुहागे को अपने कर बनाओरी सीस पे मात आके उकुटे पेनाओ जी सीस पे मात आके उकुटे पेनाओ रे गोध भराई वाला को रहें गोध भराई वागोध भरो बात आगे अर्चना जी गोध भराई गुजरी तेरी इक्रबा से प्रभू जिन्दगी बाकी जितुनी बची वो गुजर जाएगी उसरी तेरी ग्रबा से प्रभू जिन्दगी बाकी जितुनी बची वो गुजर जाएगी उसरी तेरी ग्रबा सीश पे माता के बुकोटे पेना ओरी सीश पे माता के बुकोटे पेना ओरी हमारे बीच में जैन समाज के पदादिकारी एवंग सिंग की आवाज के संपादक शिरी वीर अर्जुन जैन जी पस्तिते मैं अपने स्वागत टीम से नरोद करूँ है विकर पेनका स्वागत करें मिवा में सिरी पकवानों से गोदे भराओरी मिवा विसी पकवानों से गोदे भराओरी मिवा पत्रों से अपने गोदे साराओरी मिवा पत्रों से अपने गोदे साराओरी मिवा पत्रों से अपने गोदे साराओरी कि शिरिमान धनकुमार जायाओ जिरिमान धनकुमार जहैं जी गर्प हमार अशमान करें स्रीमान धनकुमार्दी किरपे आए हमारे संभान करने चलो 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 वीर अर्जुन जी चलिए जिन्वाणी वाले कोई है और अगले अगले कार्य करम के लिए किरपे मल लाएं तग्यार रहे किया कि अगले कर दो अगले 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 अगल अगल श्रीचिंतमान पार्षना ध्रणी पद्मापति माता आए भक्तिराग्ना जिन्मानी इस्थापरम्गरोई अगले अगले चलिए बागे सम्झी चाएं बीच में कोई भी मत खड़े होना अगले अगले च्छत्र अडपर क्रतागर बेरी अवास वनने तो किरपे आजाएं च्छत्र हमारे वीर अरजुन अरजुन भाई बहुत बहुत स्वागत करते हैं बहुत सुन्दर संपादा के हमारे अरजुन भाई बहुत बहुत स्वागत करते हैं च्छत्र अरपरण वाले आजाओ च्छत्र किसका है मनुख जी और जो आज के रसम करता है सबी वे के पर अपनी रसमों को समान रसमकाराले से लेके आगे आजाएं आज के फल वितरण स्रिमती मम्ता जैर शी शकुन जैन जी शी सारीका मंगल आर्थी स्रिसारीका जी शी सती जी परसाद वितरग स्रिमती सती जैन शी नमीन जैन जी पर दो इख जाया है किदर आयो जारहे है मैं आपर अगदिए यापर एख जो टेकर ओ रे कर दो तो ओम्री श्री पद्वापती देवी इंद्रम अरगम पादम गंदम दीपम धूपम चलूंवलि सस्तिकम अक्षतम यग्यमार्गम से चलिए ग्रेहनम यहापे दिखा के ग्रेहनम ग्रहेडव। आईएगा छत्र अर्पित करें जी सार्पित एक मिरेट कार जाएगा हलो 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 हो सब का करियो बीडा हपार मेरी ही पदुमवंद्य बैया सब का करियो वेडा मेरी ही पदुमावत बैया मेरी ही पदुमावत बैया मेरी हुंचा वाली बैया मेरी ही पदुमावत बैया मेरी हुंचा वाली बैया सब का करियो वेडा हपार मेरी ही पदुमावत बैया आंग्रा सुन्दर छत अर्भ करें तिर मंदिर भूम सजाओ सोवे का चतर जडाओ पुताओ वर्मतियम के थाली मेरी ही पदुमावत बैया सुन्दा करियो वेडा मार मेरी ही पदुमावत बैया सुन्दा करियो वेडा मार मेरी ही पदुमावत बैया सुन्दा करियो वेडा मार मेरी ही पदुमावत बैया तिर दर से खाली न जाओे सब मन की वरादे पावे सब मन की वरादे पावे सब काकरियो वेडा पार मेरी पगबावती वरादे पावे और हमारे विशेष नयोगी स्री मती रूची जैन, स्री नितिन जैन, स्री मती कविता जैन, स्री मनोज जैन, कार्तिक जैन, स्री नवीन जैन, स्री नितिन जैन, स्री मती प्रीती जैन, स्री असोग जैन, स्री मती अर्चे जैन, स्री विपूल जैन, स्री मती नीलम जैन, स्री संजे जैन, स्री मती नीलू परशाद प्राप्त कर लें और जैन मिलन परिवार मेरे पास आजाएं सभी जैन मिलन परिवार नभीन सादरा आजाएं पहले सभी बस इसके बाद में बच्चों का गारीकरम बिल्कुल तैयार दो मिनिट का फिलम आईगा बहिए उपर आजाओ सब यह कहीं नहीं जाएगी तिजोरी ही रहेगी चलो कि अधाल बात में चड़ाइं नो आति आओ आ कि वाई एक डारियर ले लो आदे दर ख़़े जाओ आदे दर प्राइज कोगए निए जा भी आप निए प्रंद में आ जाओ जैन मिलन परिवार के सभी सदस्थे किरिपय मंच पे आएं जल्दी करके चलिए चलिए आईए सज्जे जी आजाओ आईए तौनी वैसाओ आजाओ गौरव जी नमीन जी पटापटाएं नमीन जी ट्राइपूट एक पुरण एक पुरण तो जाओ इधर आजाओ अलो थोड़े फूल निये फूल दो उसी पे रखो बुलिय चिंटावणी पार्षणा भगवान की बुलिय नमीन साद्रेवली माता की आईएगा आज लगातार नो वरसों से जैन मिलन परिवार नवीन साद्रा इस कारिकरण को कराते हुए आज दस्वी बार मा के चरणों में याराधना और बहुती सुन्दर आयोजन हर वरस की बाती इस वरस और मा के चरणों में ये दस्वी अराधना जैन मिलन परिवार नवीन साद्रा बहुती भक्ती भाव के साद कराते हैं और प्रभू के चरणों में मा के चरणों में इस रिफाल अर्पित कर रहे हैं और यही कह रहे हैं ये प्रभू जिन सासंग देवी माता पग्मवती हम आपके चरणों में हर वरस की बाती इस वरस 2023 भक्ति अराद्दा दस्वी बार करने के लिए जा रहे है हम सभी से आपकी भक्ति अराद्दा में आपकी पूजा अर्चना में कोई भी तुटी, कोई भी कभी रह जाए उसके लिए हमें छमा करें छमा करें, छमा करें अब आप सब नीचे आजाए बच्चों का कारीकरम बिना बिलब किये जो फोटो किछवानी किसी को कुछ कर रही हो जैन विवेक ब्यार से माला समर्पड के लिए आएंगे उनका मिलन परिवार स्वागत करता है ये तो महावीर का सच्चा दर्बार है जो भी दिल से याद करे उसका बेड़ा पार है जो भी दिल से ध्यान करे उसका बेड़ा पार करता है उसका बेड़ा पार करता है तो इसी श्रंखला को आगे बढ़ाते हुए हमारे बड़े बच्चों ने सोचा कि छोटे छोटे बच्चों ने तो इतना अच्छा किया तो हम ही क्यों पीछे रहें वे भी अपनी उमोंगों के साथ आपके समक्ष प्रभुभक्ती में लीन होकर अपनी एक सुन्दर सी प्रस्तुती देने जा रही है प्रपया करके तालीब जाकर उनका उत्साह वर्धन करें चंड चंड गंड पिंड खंड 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 नम न दंड कम सुपंड तंच गंड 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 ग अजेय कर्म भूपतीं पराजितं जया जितं सुभावनों चा भाव शूने भाव वेद्विभावनं भविष्य भाव भावकष्य भाव रूप भावका असंभवो नसंभवो हिसंभवो चा संभव भावात्र शू भावात्परो भवम अरोनसंभव कुनित पुश कलम्च शुब्रष्मि पुश पुवर्नकं सु तुन्य बोध पुष्पितं चा पुष्प के तु मर्दनं सु पुष्प पुष्प सैयुतं चा पुष्प रेनों गंधकं सु पुष्प दंत पुष्प दंत पुष्प पुजिवंदनं पतिक्रतं विशुद्ध नंग नेम शास कस्तु तिंभा वेच्मरंदुर वज्य नह सुटीति वध्धि शालिना दुनिष्च सोने जात्न भत्ते रंगे तष्च नित्य शंत् समस्त कर्म नाम विनष्च चाधी दीर वर्ष्च समस्त कर्म नाम विनष्च चाधी दीर वर्ष्च अम्हाधी आम नहीं आी। खे बाक्योर ढोल बाहि बाक्योर ढोल मरा प्रभुनी भक्ती मा भाक्योर ढोल खे बाक्योर ढोल बाहि बाक्योर ढोल मरा प्रभुनी भक्ती मा भाक्योर ढोल खे बाक्योर ढोल बाहि बाक्योर ढोल बाई बाक्योर ढोल जाबू मने के छट जाबू मने जाबू मने वंदू मा दोड़ी गई दोड़ी गई रे हुट्टो दोड़ी गई रे मिली घर्नाई काम बदा दोड़ी गई मिली घर्नाई काम बदा दोड़ी गई बाक्यो रे डोल बाल बाक्यो रे ठो मारा प्रभूनी भक्ती मा बाक्यो रे ठो घेलो थयो रे गाम घेलो थयो मारा प्रभूनी भक्ती मा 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 घेलो थयो शिकर जी पर किसी ने गर है आख भी उठाई तो सरकारे भी गिरा के रख देंगे हम दिना समझो हमें कम वेर अन्शज है हम तिर्थ जो महान है जो जैनियों की शान है शिकर जी जैनियों का सम्मान है एक एक पत्थर भी उजनी है जहां करोडों तिर्थों के जो समान है कुछ भी सोचने से पहले इतना समझ लेना के वो तिर्थ नहीं जैन साविमान है जिंगारी जो लगाएगा मशाल बन उठेंगे हम जैनियों को ना समझ किसी से कम वीर की संतानी हम है सबसे पहला ये धर अपमान तिर्थ काना होने देंगे हम ना समझो हमें गम वीर वंशज है हम अपर है इसीता घर्ग उसके लिए भी एक बार जोड़ा तालिया बजाएंगे वेवी स्टेज पर आएं अब हमारे बीच भारते जैन मिलन के उपाध्यक स्रीपीकी जैन साब संस्कार मंच के पदधिकारी पाश्चना तेकता संद के पदधिकारी और जैन अपना पन फाउंडेशन के पदधिकारी मुझूद हैं मैं अपनी स्वागत टीम संरूद करूँगा वे इनका स्वागत करें किरपे आप सभी हमारा स्वागत ग्रेंड करें सम्मान गरन करें आईए आप सभी का स्वागत है और अब मैं मा की गोध भराई के लिए मा की गोद भराय के लिए द्रभी जैन बलभी नगर the beer उतिन अम्कूर जैन लिएना सिर्ि मति मितुज़वम के जैन नवेश आधरा श्रिमति Shaun अबियाए हमिता जैन ठेटीश जैन नवीश आदरहण कर्द श्रहिए आमिता जैन स्री प्रइफ है जैन नवीश आधरा सिर्मति कलप्रMR जैन waren अबभ आप सबी आये और अपना पशाथ गैनन करें कि मा के दर्शन ले दर्शनों का लाप ले और हमारे बीच में श्री बविसे जएन भी आये वे भी किर्पिया अपना पठाषाद ग्रेंट रसंकारrella से पना पठाषाद ले कि महा यकं़न करें 1995 la मिलन प्रान की वशता है आप फेले सकते हैं महात चन्नोruck में में चला शकते है निशुल के है वह हूँ और इसके लावा बी और बी और भी कोई किसी रशंब में भाग येना सकता है आमें बता सकते है उपी सेओं किने भूटाच अपलब आप सभी इनका नाम परफ और करें रसम कारले से रसम कारले से लें और थोड़ा विलम हो रहा है रुपेज जी को भी सुनना है हमें इसी लात भगवान की जैए आए अंपयस्ट्री मुजगल गुरुप जो आप भवी दर्वार देख रहे हैं माश्शाख साथ बराजबान है अस्ट धातु की बनी रही है ये मूर्ती माश 사थ साथ बराजबान भवी दर्वार के साथ अंपयस्ट्री अपूरी टीम स botti यहां पर हुपस्थ्त हैं तो आईए बहुती सुन्दर सी आवाज कहते हैं कि तरी जोती से नुर मिलता है मां गमे दिल को सुरूर मिलता है और जो आ जाता है तेरे दर पे उसको कुछ ना कुछ जरूर मिलता है तो आईए सची लगन से मा के चड़नों में सभी धियान लगाएंगे आईए मा सरसुति ने बहुत ही उसमतर कंड दिया है मा के कृपा पात्रे हैं मा के चड़नों में मा का गुंगान करने के लिए आधर्णी असरी संजे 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 जैन जी जैन जी हुआ टू एह कर दो Robertson's बढ़ता When बुली का चिंता मणी पार्शनाव भगवान की माना की ठंड हो रही है लेकिन अभी तो सब अपने अपने लगे है वारी क्रम कोई व्यवस्तिक तरीका नहीं है वह बैठ जाओ दरह भीच में से अलो और हमारे बीच में स्वर्गे मेंदर कुमार जीन के सुपोतर स्री सतेंदर जी उपिस्तित हैं मैं उनसे नुरोत करूँँ विक्रप हमारे संबान करें बाई सतेंदर जी किरपे एक बार सभी अपना अपना इस्तान गरेंट कर लें जो भी पीचे खड़े हुए हैं भाई सभी एक बार आगे आ जाएं सभी अपना इस्तान गरेंट करें यह इदर से भी सारे ब्यवस्ति के एक बार थोड़ी देर के लिए यह बंद करवा दो बैट जाओ सब आप सभी जैन रो दें किरपे सभी इदर बैट दें बहुत ही सुन्दर मा का दर्वार सजाया जैन मिलन परिवार ने माता जी का सिंगार किया और आईएगा हमारे जैन धरम का मूल मंत्र महा मंत्र नवकार और उसके बाद रुपेज भाई यहाँ पर कुछी छड़ों के अंदर उपस्तित होंगे आईएगा मंगलं भगवान वीरों मंगलं गोत मोगरी मंगलं कुंकुंदा जैन धरमोस्त मंगलं विगन हरने मंगल करने चौवी सोजिन राद प्रथमे नगो अरहंत को रड़की जोगा है ये वो जगाद है ये वो जगाद जिसने लाखो को तारा हो कॉन बोल रहा है ये एक बार भया बैट जाओ दरा नेंजी हमें प्राणों से प्यारा मत्र नवकार हमें प्राणों से प्यारा है ये वो जगाँ है ये वो जगाँ जिसमें दाखों को पारा मत्र नवकार हमें प्राणों से प्यारा मत्र नवकार हमें प्राणों से प्यारा हमो अरी हंताणं हमों से थाणं तमों आयरियाणं तमों अच्छायाणं तमों अवे सब्साहुडं मत्र नवकार हम प्राणों से प्यारा अरी हन्तों को नमने हमारे असुद करमे अरी हगने करे सित्वों के सुमें रने सी आत्मा सित्वी छेत्री को कमने करे भावु भावु में भावु भावु में नहीं नमें दुभारा मंत्र नवकार हमी प्राणों से प्यारा अरे नवकार हम प्राणों से प्यारा अरे नवग्रेह उसके रखी पक्ष में नवग्रेह उसके रखी पक्ष में जो द्यबले लौबारा कि नौ बार तो हम कर चुक है राद ना और अब दस्वी बार कर रहे हैं फिर भी भूल बच्चों बैड़े जो नीचे नीचे बैड़े पैंजी बैड़े जो क्या कह रहा था वे क्या वाद है अरे गैस भी लगा दी अब तो जैन मिलन वालों ने देखो ताब के रिए फिर भी आवाज नहीं आ रही कभी गोल गप्पे भी खायाएंगे कभी टिक्की खायाएंगे फिर भी आवाज नहीं आ रही किन-किन को खुसी है आज इस अरादुना की एक बार दोनों हाथ में पर करके दिखो देखना भईया हमारे चैनल से जरा सबको हैं विल्कु सीदे जबरदस्ती नहीं करना जिसको खुसी है जो खाने पीने मेला घूमने आये ना वो मत करना यह मेला लगता है जैन मेलन का विल्कु सीदे दोनों हाथ से इल्कु ताली मजाते वे नमोकार नमोकार महामत नमोकार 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 महामत नमोकार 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 महामत नमोकार कर दो स्रावक इसको जब कर भुनि संतों होगे संतों नहीं जबा तो अरिहंतों होगे स्रावक इसको जब कर भुनि संतों होगे संतों नहीं जबा तो अरिहंतों होगे अरिहंतों के अरिहंतों के लिए खुल गया फोक्स पहल लखा गया विल्जे मोलेंगे नमोकार नमो नमोकार नमोकार महमंदु नमोकार नमोकार pan नमोकार महमंस नमोकार कि अब और भगा प्रैके तीधिए खड़े में सभी आक आए थोड़ा आगे आजिए थे समय इसे तो ना आगे मैं का चुछ बंगल मूरते, मून पहाली जयरे भिवा धर्वेद्र की रावनी जयरे भिवा तेरी जहो दिवा फुम् चावाली जहो दिवा घॉरे भिवा तेरी जहो दिवा ओ चावाली बद्वा बद्वा दूलक्षणी अई घमिर करके दोनों हाथ खोल के बीडियो पर कि तानिया बजाते हैं बजन में आगे सुनू जब करूँ है जब आपके तानिया बजेंगे दोनों हाथ खोल के अम्मा दोनों हाथ खोल के कुर्सी वाले भी पीछे वाले दोनों हाथ खोल के तूलक्षणी तूलक्षणी को ही महाँ आया बाकि सुरी देशने है कि छाया जेली वी महा तेरी जैवो तेरी वी महाँ गुंचावाली पदमवति मां जेली वी मौतिरी जेहोदी वी मां गुंचावाली पदमवति मां तो नमोकार की नमोकार की लगाई भुलवारी एक असापसा पारद गुलवारी नमोकार की लगाई भुलवारी पदमवति मां नमोकार की लगाई भुलवारी पदमवति मां कली कली मैं बहक उसी की कली कली में कली में बहक उसी की हर पक्षी में बोनाचे मोर्कों के को लबिया कारी पत्ता परस दुर्णा एक बार समी मिलके बोलेंगे क्या वात है बैटरी मिकुली डाउन है नामों सेदान नामों सेदान नामों अयरियार यान म नावो अच्छायार अच्छायार बनावोवी संप्रसाबुण दोलों फात खोल की उन्नमोकार नमोकार वाहावंत नमोकार नबोकार नबोकार वहांद नबोकार नबोकार render नबोकार वहांद तरबगार निजल से टेवर कि नबोकार जिनोंने ताली वे जाई उन्गा सुक्रिया जिनोंने नहीं वे जाई उनका बहुत बहुत सुक्रिया पतानी किस बज़े से नहीं वे जाई को मजबूरी होगी और आएगा हमारे पंड़े जी का स्वागत भाई मनो जी करेंगे पंड़े एक बार बहुत बहुत धन्यवाद हमारे पंकज भाई बड़ाई प्यार करते हैं और हमें सही बिल्कुल वह 500 और एक प्रदान किये हैं बहुत बहुत धन्यवाद हमारे बीच में पूरुप जिलाद्यक भाई केला जैन और ऐसे जैन समाज के परदान स्री ओंपरकाज जैन जी उपस्तिते हैं किर्पेवे आएं हमारे संबान करें मैं अपने मिलेंटीन से मुरूद करूँगा वे किर्पेवें का संबान करें इसीता गर्ग इसीता गर्ग चली मेरा सभी से रोदे जो भी इदर उदर घूम रहे हैं किर्पेवे सभी आजाएं और आके यहाँ पर अपना इस्थान ग्रेंट कर ले जो भी इदर उदर घूम रहे हैं और कालका जी से भाई पंका जेंच भी हमारे बीच में वस्तित हैं हम उनका मिलन परिवारी की ओर से हार्दिक स्वागत अभिनमन दन करते हैं गोलू इसी ता घर का घर हैं तो आईए मुजिकल ग्रूप की ओर से बहुत बहुत धन्डेवाद करते हैं और आईएगा आगे चलते हैं बहुत ये सुन्दर मंदिर यहाँ पर आज जैन मिलन द्वारा अस्ट धातु की ये प्रतिमा बहुत ये सुन्दर प्रतिमा जो बनाई और आज उसी के समख्च जैन मिलन द्वारा इसी ताघर का स्वागत करती है हमारी जैन महिला जैन मिलन दक सारी का जैन मैं उन्हें द्वारा आज ये इन बच्छों की कॉरियोगराफ ह्रें करिपन के लिए जो जो दार नय Except अच्छे अच्छे चलिए आईएगा चलते हैं आगे अच्छे आईएगा चलते हैं आगे मासी ओंटे आईएगा चलते हैं आईएगास वोगे अच्छे आईएगा करणी आईएगास अंरोया चलते हैं आईएगाओादा लाहा हम स अजक मर den सेंईएगधार चलते हैं जाईएगादें इलतेयो गत्ता हैं suggestion और हमारे इंदुस्ताइर कही नहीं पूरे बिस्व के विख्यात वाचस्पती प्रोफेसर टीकमचन जैन जी एक बार जोरदार तालिव जादे जो कि हमारे समक्ष बादारे जैन मिलन परिवार बहुत-बहुत स्वागत करते है प्रतिश्चाचार्य विधानचार्य प्रोफ आश्टेलिया भी चलेगे कोई आएगा पंड़जी न का आप की बार मेरे साथ आश्टेलिया चलना है चलिए आईए सभी बैठ जाए एक बार विवस्ता बना करके फिर मैं आम अंत्रित कर रहा हूं भाई रूपे जीगो आईए का जो भी इदर उदर खड़े भाईया सब बैठ जाओ सब बैठ जाओ आगे आगे बैठ जाओ सब देखे जबी आनंद आएगा कारीकरम में सब भी बैठ जाई है इदर से भी सब बैठ जाओ भाई सब इदर ही बैठ जाओ आनी रात आई है वो देखो लाखो जोत वे इक जोत जगबगा आई है और जगे का भाग का भाग का यह भक्ति कराने वालों का वो देखो बाकी मूरत मुस्करा आई है तो मंदिर बन गया प्यारा प्यारा मैया तुमको आना है वो मंदिर बन गया प्यारा प्यारा मैया तुमको आना है वो पारे सनात पारे सनात हमको जूब के गाना है सबी मिलके बोलेंगे देखे आनंद लगाएगा सिरब आपको इतना बोलना है मैया तुमको आना है क्या बोलना है बोलेंगे सभी कि मंदीर बन गया प्यार प्यारा क्याद। फिसे बचिलर पार्टी के वाज आ यह थावन या टन्न ही है उर्रुपय लिखिक edgy.. और दोनों खोलके बो लेकिन तो और आनन्द आएगा और यहां पर भक्ती करके बोलेंगे तो और भी आनन्द आएगा कि मंदिर भन गई प्यारा प्यारा हम विए तुम दो आना है पारेजना के बारेजना हम दे हम दो जूब के गाना है मंदिर भन गैज प्यारा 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 तुम को आना है आजा आजा स्वागत में हम पल्खों को भी चाएगे पर खुश्बू के जोखों से सारे मंदिर को मैं करेगे के सरिया के सरिया चंदल भाथे पिलक लगाना है केसरीया, केसरीया, जन्द जमांके लिजल राजा आहे ओ मंदिर भर गया प्यारा क्या है हमारा जैन्धरम लेकिन जबरदस्ती का लिए अगर आपका मन करे आदि घंटे बैटने का तो बैटो नहीं चाट पोड़ी खाओ अपने घर जाके सो जाओ रजाई हो और मन करे भक्ति करने का रूबेज भाई अभी आ रहे है उनके साथ मैं बिलकर के भक्ति करेंगे तो आईए गा दोनों हाथ खौल गए किस-किसको सुन्दर लग रहा है मैंने का था ना कि जबरदस्ती नहीं बिलकुल सीरे जिनको लग रहा है वास्तम में कि हां हम मन्दिर पे बैटे बिलकुल सीरे दिखा दो दौनों हाथ कोल गए उमन दिर भन गया प्यारा प्यारा मैया तुमको आना है वो पारे जिनाओं को पारे जिनाओं के हम दो जूमिक गाना है वो बंदिल बंदेया प्यारा प्यारा मैया तुमको आना है वो बंदेया प्यारा मैया तुमको आना है अर जैसा हमसे जो भी बन पाया है वो स्विकार करो अर फूल अगर कोई हो जाए तो मैया हमको न अप गरो अर फूल अगर कोई हो जाए को मैया हमको अप गरो दर्स दिखादो मैया हमको वीरा दर्सन पाना है अर दर्स दिखादो मैया हमको तेरा दर्सन बादा है घिल के बोलेंगे मंदिर बन गया प्यारा प्यारा मैया मंदिर बन गया प्यारा मंदिर बन गया प्यारा प्यारा मैया तो अमारे टोबी वाले अंकल कह रहें कि मेरे सही कह जा रहें बार बार ऐसा तो नहीं है भाई ये का दोनों हाथ कोल के मंदिर बन गया प्यारा प्यारा मैया तुम को आना है मुलिये तिखान वाले बाबा की मुलिये धर्डेंद्र पद्मावती माता की मुलिये हुम्चा वाली माता की मुलिये लाल मंदिर वाली माता की और नवीन शाद्रे वाली माता की और आईएगा क्योंकि उनके छक्तर छाया में हमेशा ही रहते है और आईएगा मैं आमतिर कर रहा हूँ आज ये दस्वी भक्तिया रादना जैन मिलन परिवार द्वारा और जैन समाज के और हम सभी भक्तों के ऐसे लाड़ ले जो कि सुरीमान राजेंद्र जैन रविंद्र जैजी और सभी गुरुओं का असिरवार दिल्ली से लेकर कर्णिय कुमारी तक पूरे विस्तु में जितने सादुगण है सभी का असिरवार प्राप्त करते हुए आज जैन मिलन परिवार में बहुती सुंदर प्रस्थुती लेकर कर आ रहे है हम सबी के जैन समाज के लाड ले इस जैन धरम की द्वजा को आगे फैराते वे चल रहे हैं अभी लगातार लगवक एक महीने से लगातार कारीकरम चल रहे है कल हम लोग रातरी में रोतक में थे और सुबह ही पांच बजे वहां से आया उसके बाद फिर रुपेजी का एक दुफैर में प्रोग्राम फिर अभी साम को यहां रहे परसो औरंगवाद इस तरीके से रेगुलर कारीकरम चल रहे है लेकिन फिर भी आप भक्तों का प्यार इतना मिलता है और मा सरस्वती का आसिरवाद उनके उपर पूरा है केते हैं मा सरस्वती किसी को सुर देती है किसी को साज देती है और हो जाए पहरवान उसको एक सुन्दर सी आवाज देती है आयेगा ऐसी सुन्दर आवाज के ज़ादुगर by Rupes गुरासपणी व्जाते हैं दोसे सोंग कि वे डिए पितने से कि वे रखं युछ कि वेसा स्थाटो प्तिक कि वेसा सबचान ADA कि वेसा सोंग सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें इसे लिहां स्मार्ट हो गई हाध जी आए एक बज़ोर्दार तालियों जा दे और जैन मिलन परिवार टोनी हिदा इसे Promot चलिए थोड़ी थोड़ी ताली में जादे करता हुद नहीं कि हमारे मनोज भाई का भी तेना कर दो मनोज भाई कि सर्माते हैं जाने थोड़े सर्मी लें बहुत साधी तो सब हो गई साधी वाद कि मैं बाई करून जी से अनुरत करूंगा संजी जी के सुपुत रहें संजे जी अमबेसी वालों को सुपुत्रें भाई करून जी बिलन परिवार उनका स्वागत अभिनंदन करता है आओ जी चलिए चलिए शुरू करते हैं बिना किसी बिलंब के हो गए पुरुषकार वगरा सब हो गए ना अब कोई रुकावट नी आईगी मनोज जी आईगा अपने इसाफ से हमारे रुपेश भाई एक पार जोर दार पिर से एक पार जोर दार ताली बजादो ताकि थोड़ी सी एनर्जी आजाए क्योंकि बहुत देर से बैटे वे आईएगा पिज जी का तैह दिल से स्वागत करते हुए कारी करम के बीच में एक छोटा सा कारी करम और रह गया है मैं आपको बतादू जैन मिलन का सितने भी कारे कारनी के सभी सदस्य सभी सदस्य है जल्दी से आएं एक किताब का भी मोच करने जा रहे हैं जो हमने एक किताब चपवाई है इसके अंदर पिछले 25 वर्षों का यह भी एक अतिसंदर बात है 25 वर्षों से जो जैन मिलन आपके तत्वधान में आपकी सेवा में तत्पर है तो उसका पूरा का पूरा लेखा जोखा हमने एक किताब में चपवाया है औ और यह किताब जो है इसका भी विमोचन कर रहे हैं और उसके पश्चार यह किताब आपको कारालिये से सबको फ्रियोफ कोश्ट मिलेगी गर्ण enc enc en गूरुजी को देवज सब से पहले गूरुजी यह वर्स जो है हमारा उस दाले का पच्चिसमा वर्स है तो मापतमुति के अराधना के रूप में हम इस वर्स के मना पुष्टिका का विमोचनम कर रहे हैं और इस पुष्टिका में पिछले 25 सालों से आपके अस्वर्मन ये सहयोग और आपके यादों को हमने इसमें अंकित किया है इसमें जानने जानने दि कोई तुटी हो तो इसके लिए हम छमा पराती हैं अब में अपने जैन मिलन परिवार से अन्रोथ करूँगा वेक रिप्या इस पुष्टिका का विमोचन करें हमारे साथ में गुरुजी, प्रोफिसर टिकमचन जी और भाई रुपेश जैन जी भी है बेबी पुष्टिका का विमोचन करें अलोग आप आप साप दिखा देगा है अगी जैन अगा जी जैन कारेक्रम है यह नर सेवा नारायन सेवा इसमें विश्वास करते हैं यह जैन मिलन भले ही नाम हो लेकिन संगे शक्ति कली यूग इसको सार्थ किया है जन जन को साथ लेके चलते हैं और साथ माहमारी भी तो जैन मिलन भानों ने सब की सेवा की और जो यतायो के किया ऐसे ही भाव इनके बने रहे हैं और रुपेज जी और अमारे एमडेसी मेरिकल गुरुआ पले तो आकर के यार रोनक कर देते हैं और वो भी दार में प्रभावना कर रहे हैं देश भी सकते हैं यही इसमेंने बताया चिकसा सुंदा एब और भी अनेक प्रकार की सुंदा पर हैं जैन मिलन वारा बिना भेद भाव के मानवताव की सेवा कर के जैन मिलनी निजन मिलन बना रहे हैं लनकि 데 प्रोपेसर तो यह परिवार रहे हैं किसी में भी पर्दानों चाहिए सरंचक जी ऑचाहिए मनोज जी जी ओई मनत्रियों चाहिए कैसे किसी में नेहीं सारे प्यारवाले इसलिए संजय जी पर्दान जी को डूंडते रहते हैं बुलिये सिंता उमरी पार सुनाथ भगवामी की आईएगा आप हमारे बीच में हमारे विदायक जितिंदर भाजन जी आचुके हैं करते हैं हम सभी का स्वागत करते हैं चलिए अब इन परिवार के ओर से इन सभी का स्वागत अभिनंदर करता हूं आईएगा अब माई कि यह हमार पास आएगा अब बिना किसी बिलम के भाई रूपे जैन जी है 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 मतिर थंकर रिष्यव देव भगवान की इतनी जोर से जाए है है हुलिए चिंपामने श्री पाश्वनात भगवान की है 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 थंड लगरी क्या है मैं मुझी तो लग रही है इसलिए पूछा देखे ठंड को भगाने का सबसे अच्छा जो माध्यम है बहुत वर्षों से ट्राइड एंट टेस्टिड या भगती की रंग में अपने आपको इतना एनरजी अपने अंदर डालिये तालियों के साथ भगती के साथ आनंद के साथ कि आपको महसूस ही नहोगी आप ठंड की राज राजेश्वरी महादेवी माता पदमावती माता की सुधार बहुत अच्छा है पेरी नाइस तो हमारे जैन मिलन नवीन शहादरा सबसे पहले तो आप सबको बहुत-बहुत साथुवाद बहुत-बहुत शुप कामनाएं और बधाई ये प्रति वर्ष का सुन्दर आ ही और हम सब को इनतजार रहता है कि पुनहा एक शाम भक्ती भरे सजाई जाएगी और इस बार कुछ अंतराल के बाद आप से मुलाकात हो रहे हैं और जिगह भी बदली हूई है लेकिन लोग वही है लोग वही है प्रेम वही है आप से मिला हुआ वात सल लिसने वही है और जैसे में हमेशा कहता हूँ कि नवीन शहादरा मेरा एक छुटा दूसरा घर भी है यहां मेरा परिवार बसता है तो मैं आओं या नाओं परिवार से जुडाओ और प्रेम हमेशा वैसा गवैसा बनाओवा रहता है तो हमारा संसकार मंच है जिसको गुर्दे भी बड़ा मिस करते है अभी मैं परसोही और अंगबाद के निकट परसोड़ा गाओं में था जहां पंच कल्नाडक प्रतिष्ठा महुत सो चल रहा है तो चर्चा करते करते सौभागी संसकार मंच की चर्चा होई जाती है तो गुर्देव भी कहते हैं कि दिल्ली वालों की भक्ती हमेशा अध्युती होती है और यही कारण है कि बस ये चातुरमाज बीता है बाहर अब पुन्हा जो कदम है वो दिल्ली महानगर की और गुर्देव के आप फिर से बढ़ने वाले हैं और इसी दिल्ली महानगर में फिर एक बार गुर्देव के चरन पढ़ेंगे हम सबको उनका सानेद्य मिलेगा तो चलिए बहुत सुंदर प्रारंब हुआ है हमारे संजे भीया ने सबको भक्ती की रंग में पहले ही से भिगाया है और हर वर्ष की तरह जो हमारे घर के नन्ने मुन्ने बच्चे हैं उनकी भी बहुत सुंदर सुंदर प्रस्तुतियां यहां होती रहती हैं मैं तो यगदिपी नहीं देख पाया हूँ लेकिन मुझे मालूम है जो बाहर तालियों का शोर आ रहा था उससे अंदाजा लग रहा था कि बच्चों की बहुत सुंदर प्रस्तुतियां यहां चल रहे हैं तो इस सभी बच्चों को भी बहुत बहुत बधाईयां उनको भी समझे इंतिजार रहता है जैसे एन्वल फंक्शन होता ने स्कूल का ऐसे यह सामाजिक एन्वल फंक्शन की तरह है उनके लिए प्रती वर्ष स्टेज पर आकर आप सब के समझ प्रस्तुति देने का उसर मिलता है तो चलिए बहुत बहुत बधाईयों के साथ अब ये सिलसला पुन्हा आगे बढ़ाएं और हमेशा की तरह महामंत्र नवकार के जाब के साथ प्रारंब करें जितने वर्षों मैं यहां आया हूँ हमेशा मैंने गीत महामंत्र नवकार की महिमा के लिए गाया है और लगबग लगबग सबको उसकी कुछ न कुछ पंतियां याद है अमूमन सबको पूरा गीत याद है इसलिए चाहता हूँ कि आज शुरवात एक नए गीत से करूँ ये गीत मैंने अभी अभी गाना शुरू किया है और आप मैंसे सम्भता कुछ कम लोगों ने सुना होगा चोकि कुछ लोगों का आगमन कई-कई आयोजनों में होता रहता है अभी पिछले आयोजनों में तो हमारी पूरी नवीन शाहदरा की आयोजन समीती भी मुझे आशिरवात देने के लिए पहुंचे तो लेकिन फिर भी आप जो शुरूता यहां बैठे हैं उनके लिए संभता अभी ये नया गीत होगा और आज तो कुछ नया होना भी चाहिये बहुत दिनों बाद आप सुन रहे हैं तो कुछ नया तो होना भी चाहिये तो चलिए यहां से शुरुवान करते हैं तीन से कर दो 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 कर संगीतारंब करेश्यानी सिद्धे भवतो में सदा मंगलम भगवाने वीरों मंगलम गौतमोंगनी मंगलम कुल्ड कुल्डाद्यों जैने धर्मों स्तुमंगलम मंगलम इड़मों अरिहन्तारंब इड़मों सिद्धारंब इड़मों आयरियारं इड़मों अज्जायारं इड़मों अज्जायारं अब कैसा है हमारा महामंत्र नवकार कि 84 लाख मंत्रों का जो सरदार है जिस परहिट का जिन शासन का आधार है हर एक जैन को जिससे सचा प्यार है हर एक जैन को जिससे सचा प्यार है रमोकार है रमोकार है 84 लाख मंत्रों का जो सरदार है जिस परहिट का जिन शासन का आधार है 84 लाख मंत्रों का जो सरदार है जिस परहिट का जिन शासन का आधार है हर एक जैन को जिससे सचा प्यार है हर एक जैन को जिससे सचा प्यार है रमोकार है रमोकार है 84 लाख मंत्रों का जो सरदार है जिस परहिट का जिन शासन का आधार है सुनिए क्या क्या कर सकता है आधाई यह महा मंत्र नवकार कितने अचन्त महिमा है हजारों गीत लिखे गए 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 हजारों पुरान लिखे गए गए लेकopen नमुकार मंत्र की महिमाका बर्णन का भला कौन करे लेके फिर भी अल्प बुद्धी से चटी चटी बातیں है पहली बात संकट को टाल सकता है दुख से निकाल सकता है पापों में जो गिरते हो उनको समभाल सकता है पापों में जो गिरते हो उनको समभाल सकता है तकदीर बदलने का जिसको अधिकार है दो नमोकार है नमोकार है चारासी लाख मंत्रों का जो सरदार है जिसे पर हिपिका जिन शासन का अधार है ये पाँच पदों की माला सुख पाई जतने वाला हो मनो रमाया सीता मैं आया चंदन बाला हो मनो रमाया सीता मैं आया चंदन बाला अनगिनत प्राणियों का जो अतार नहार है दो नमोकार है नमोकार है जो सरदार है जिस पर हिपिका जिन शासन का अतार है कौन कौन से हैं पाँच पदों परिहंत सिद्ध सूरीश्वर गुरु उपाध्याए और मुनिवर ये मोक्ष मार्ग के नेता येक्षे मनकर अभयंकर इस चाबी से ही खुलता मोक्ष का द्वार है इस चाबी से ही खुलता मोक्ष का द्वार है रामोकार है रामोकार है चोरा सिलाग मन्तों का जो सरदार है जिस पर हिपिका जिन शासन का अतार है अच्छा बहुत मुहत्पून बाद सुनें हो अला बला या विंतर कोई नजरिया जादू टोना हो अला बला या विंतर कोई नजरिया जादू टोना हो अला बला या विंतर कोई नजरिया जादू टोना ये मंत्र कवच जो पहनो तो बाल नबाका होना इस रक्षा कवच की शक्ति अपरंपार है और अमोकार है नमोकार है जोरा सिलाक मंत्रों का जो सरदार है जिस परहित का जो नशासन का आधार है आधों को चलता पाया पोपार्शु प्रभूने गाया पद्मावत और धर्णे इंद्र बने वे देव गती को पाया तिरी अंच गती से किसने लगाया पार है तिरी अंच गती से किसने लगाया पार है आधों रही नहीं 84 लाग मंत्रों का जो सरदार है जिस परहित का जिन शासन का आधार है जिवाब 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 ये बात मैं हमेशा कहता हूँ कि दुनिया में दो तरह की जेन हैं कितने हैं दो दिवाब बरशुता पर नहीं वो तो और बहुत सारे बट गए अब तो हम खंड खंड हो चुके लेकिन दो तरह के कौन से हैं एक वो हैं जो मन से वचन से कर्म से जेन हैं के बादों के दस दिन में जैन बन जाते हैं मंदिर में आपको बहुत भीड देखेगी सुभा अभिशेख अरे अभी तो प्रग्राम शुरू हुआ है मैं बहुत देर हुए हैं अभिशेख पूजन व्रत एकासा नुपवा सौब करेंगे ऐसा लगेगा कि दुनिया में कम से क दिल्ली में तो इनसे बड़ा धर्मात्मा कोई दूसरा नहीं है और दस दिन निकलने दो ग्यारवे दिन बारवे नहीं ग्यारवे दिन जितना नुकसान हुआ हो चाठ चौपाटी वालों कहां उसका पूरी भरपाई करने पहुंच जाते ग्यारवे दिन कोई चांदनी चाहे नियम न पूरे पालो चाहे धर्म से आँख चुरालो पर चैन जन्म से हो तो इस मंत्र को दिल में बसालो श्रध्धा से जपने रहे तो बेडा पार है श्रध्धा से जपने रहे तो बेडा पार है अन गिनत प्राणियों का जो अतारण हार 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 है अन गिनत प्राणियों को जिससे ही त्यार है हर एक जैन को जिससे सच्चा प्यार है थोड़ा मोकार है न मोकार है चारासी लाक मंत्रों का जो अतार है एसो प्रचिड मोया प्रचिदा सवब बाव पड़ा तुसी को अगिलार चसदेश की पढ़व हवई मंकलों तकदीर बदलने का जिसको अधिकार है न मोकार है जोड़ी जब आप बोलते हैं न जैसे मैं गा रहा हूं थोड़ा जोर लगाना पड़ रहा है थोड़ा आवास बुलंद करके आप भी थोड़ा रिटन में कहेंगे न तो एक एनरजी प्रोड़ी होती है बोटी में फोड़ी ठंड कम लगेगे आपका भी फाइदा है और साथ साथ में माता के दरबार में बैटे हो तो थोड़ी भक्ती भी होती रहेगी हाला कि आपना रिकॉर्ड बहुत अच्छा है नमीन शादरा में हमने बहुत दिल से भक्ती की है बहुत दिल से नृत्य किया है बहुत दिल से तालिया बजाई है अब मैं दो-तीन साल बादा हूँ तो मुझे लग रहा है ऐसा नहीं आप भूल गए हूँ तो एक बार जैकार दोनों हाथ उठा कर उसके बाद अगले गीत की और चलते है बोल चिंता मने श्रीपार सुनाति भगवाने की अचा आज एक गीत तले आपको कुछ मीठा सा सुनाता हूँ फिर हम भक्ती की रंग में जब चलेंगे तो फिर आप सुनने सुनाने को भूल जाएंगे तो एक गीत है मैंने अभी अभी गाना शुरू किया अमोमन सबने दो चार पंक्तिया हम सबने सुनी ऐसा कोई होगा नहीं जिसने इस गीत की दो चार पंक्तिया कभी ना सुनी हो क्योंकि बड़ा कॉमन भजन है लेकिन उसके आगे की कभी कहाने आपने संभता नहीं सुनी होगी वो मैंने पिरोई है तो रील्स में, शौट्स में छोटे-छोटे वीडियो में आपने कहीं दो लाइने सुनी होगी उनको आप मेरे साथ गाए आगे की लाइने आज मैं आपको सुनाता हूँ की कौन कहते हैं भगवान कौन कहते हैं भगवान आते तुम सुदर्शन की तरहा बुलाते सुदर्शन से परिचा हैं क्या किसी का? ओ नहीं हैं आपने महले में नहीं रहते हैं सेट सुदर्शन की बात कर रहा हूँ कभी कोई किताब खुली हो दोके से, स्वाध्याय करने के लिए, आपको पता हूं, इतना गुस्से में क्यों बोल रहे हूं? बुल रहे हमारे नवीन शहादरा को ऐसे कमजोर समझ रहे हैं क्या पता है नहीं पता होगा ये तो भया सवाल ही नहीं है इतने सारे आयुजेन कराती रहती है इनको तो पता रखना भी पड़ेगा है ना कौन कहते हैं भगवान आते तुम सुदर्शन की तरहा तुम सुदर्शन की तरहा बुलाते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं तुम सो दर्शन की तरहा बुलाते नहीं तुम सो दर्शन की तरहा बुलाते नहीं का लैची और्याचीट और्याची जवर्शन की तरहा बुलाते जयलो एकू CBD का ल cyclay बुलाते तरहा बुलाते हैं लिम्टोव टंक पूक वा है sticking कैद में जो रही बेडियों से बधी फिर भी एक पल भी जिनवर को भूली नहीं कैद में जो रही बेडियों से बधी कैद में जो रही बेडियों से बधी फिर भी एक पल भी जिनवर को भूली नहीं कौन कहते हैं भगवार खाते नहीं कान कहते हैं भगवार खाते नहीं चंदना के पर हातों खिलाते नहीं कौन कहते हैं भगवार खाते नहीं तुम सुधर शन के तरभा बुलाते नहीं अगनी शेया पे भी बिनवर खाते नहीं अगनी शेया पे भी बिनवर खाते नहीं तरे जो गई अगनी शेया पे भी बिनवर खाते नहीं जलती जौलाएं पल भर में जल हो गई जलती जौलाएं पल भर में जल हो गई अगनी शेया पे भी बिनवर खाते नहीं या दिसकी ता की करहा तुम करते नहीं वान कहते हैं भगवान आते नहीं तुम सदर्शन की करहा बुलाते नहीं मन में श्रद्धा का भगदी का जलता दिया वा दिया एक पल भी ना बुझने दिया मन में श्रद्धा का भगदी का जलता दिया वा दिया एक पल भी ना बुझने दिया कौन कहते हैं प्रभू रोग मिटाते नहीं कुझा मैना के जैसी रचाते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं तुम से दर्शन की तरहा बुलाते नहीं अब जो आंतिम पंग्दिया है वो लगवग लगवग हम सबके हैं सबके लिए हैं जाधा तर मेजोरिटी लोग इसमें शामिल हैं बहुत कम छूते होंगे कहना हैं कितने पतितों को प्रभु जी ने पावन किया शुत्धा जिसने रखी धन जीवन किया इतने पतितों को प्रभु जी ने पावन किया शुत्धा जिसने रखी धन जीवन किया शुत्धा जिसने रखी धन जीवन किया कौन कहते हैं के पापी तरते नहीं शुत्धा अंजन के जैसी हम करते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं तो बोलिए चिंतामनी श्री पाश्वनात्य भगवानी की जय जय बहुत सुन्दर अब देखिए नया वर्ष है अभी जादा दिन निकले नहीं है ना आज कौन सी तारीक है आठ है एक सकता पूरा आज होगा नय वर्ष में बहुत सारी मनों कामनाएं सोची होंगी कि जो प कोई बंगला कोई गाड़ी कोई पुत्र कोई पुत्री कोई धन कोई संपत्ती कोई व्यापार कोई बिजनेस कोई भूमी हजार बाते हैं जो संसारिक चीजों की जरूरते हैं उस सब इच्छाएं हमने सोची होंगी कि प्रभू इस वर्ष में ये काम तो हो जाए और कि अपनी चित्थी लेकर तो उस चित्थी में कुछ और बाते भी जोड़िये जो आज मैं आपको बताता हो एक नई चित्थी आपको सुनाता हो उसमें जो लिखा है उस सबके मन की बात होनेशाई अगर नहीं है तो और वो चित्थी प्रभू के दर्वार में हालाड़कि चित्वी से मुझे याद आया आप में से हुम्भुचा धाम हुम्चा पद्मावति जिनके आप आज यहां वहत्ति करने के लिए कत्रित हैं ऐसी मां का सिद्ध पीठ सिद्ध धाम कौन सा हुम्चा पद्मावति कौन-कौन जाके आया है वहाँ अब बहुत गिंती की लोग गए भी है जैन मिलन आदर ने टोनी जी एक विंती थी ये लोग इतने सारी यहां बैटे जिसमें से दस भी साथ भी उठे नहीं है जिन्होंने हुम्चा पद्मति की यात्रा की नहीं आपने की है लेकिन अब इंसक्त को भी कराओ ना एक यात्रा एक यात्रा आयोजित की जाए जो तालियां बजगें देखो यहां अब खड़े हो के सहमती देओ यह बाद है अब बज़ाओ जोरदार तालियां अब एक यात्रा होगी जो हुंचा पद्मावती के द्वारे चिंतावणी पार्षणाद भगवान के द्वारे नवीन देखना हम कम मैंड करके चलेंगे साथ में बहुत सुंदर अच्छा भी जाएंगे तो एक चौकी तो फिर होगी वहाँ तो चलिए एक छोटी सी बात आपको बताता हूं कि हुंचा पद्मावती आप जाएंगे इस पूरे कलियोग में अगर एक कोई साक्षा चमतकार आपक लेकर जाएं वह परची पर लिखिये अथमा मन में सोची अपना नाम परची पर लिखियो और वह यह सत्य बता रहा हूं अंदर भेजिए पहले मुझे लगता था कि इसमें कुछ तो गिमिक होता होगा कि फूलों को ऐसे सजाया जाता होगा कि कभी कोई फूल गिरता है कभ मैं भी साथ था तो जब परची हमने भेजी संजे भेया खुद प्रतेक्षदर से हैं तो कुछ लोगों की परची अंदर जाने के बाद जब पट खुलते हैं कभी कभी 20-25-30-30 सेकंड का समय निकल जाता है एक-एक मिनिट का समय निकल जाता है और तब जाके फूल गिरता ह और कोई-कोई पाँच-पाँच मिनिट तक हाथ जोड़े खड़े रहते हैं लेकिन फूल नहीं गिरता जिसकी मनो कामना अतिशीख समय में होने वाली होती है पूरी तो माता के बाई और से कंधे की तरफ से एक फूल आशिरवात स्वरूपी या कहें कि एक संकेत रूपी फूल वहां से गिरता है कि भाई जो सोच कर आये हो संभता बहुत जल्दी पूरा होने वाला है लेकिन अगर नहीं गिलता तो ऐसा मत सोचो कि वह काम नहीं होगा आप भक्ती करते रहें शायद थोड़ा समय बाकी है वह काम थोड़े दिनों बाद होगा अगर होने योग है तो अगर कोई सोच के जाए कि बुर्ज खलीवा खरीदना है मुझे तो फिर तो मामला थोड़ा कर तो जो काम हो सकता है वह सोच के जाओ तो जरूर होता है तो वहां चित्थी लोगों ने भावत भीजी आज मैं चाहता हूए कि नई चित्थी आपको सौपूं जो आप है एक चित्थी भिजवाई है प्रभू तेरे दर्बार में और कब मोहर लगेगी तेरी खड़ा इंतिजार में एक चित्थी भिजवाई है तब तेरे दर्बार में तब मोहर लगेगी तेरी खड़ा इंतिजार में एक चित्थी भिजवाई है तब तेरे दर्बार में तब मोहर लगेगी तेरी खड़ा इंतिजार में एक चित्थी भिजवाई है क्या क्या लिखा है चित्थी में पहली बाजो लिखे सुनों पहली यही दमना इतनी है आरजो पहली यही दमना इतनी है आरजो इतनी है आरजो जब तक चले यह सांसे सेवा तरी करो सेवा तरी करो सेवा तरी करो किसी नहीं सुन्दर भक्तियो और आप की तालिया भाहिया शॉल से हाथ निकाले यार बहर यही दमना इतनी है आरजो दमना इतनी है आरजो जब तक चले यह सांसे सेवा तरी करो मेरा नमबर पहला रखना भगतों की कतार में तब महर लगेगी तेरी खड़ा इंतजार में एक चित्ते भुझवारी है तब तेरे तर्वान में कब महर लगेगी तेरी खड़ा इंतजार में एक चित्ते भुझवारी है प्रधान जी आपके भी चित्ती है जरहें दराओ संजविया कोई कितना भी नाम कितने भी दौलाद कितने भी शोहरत कमाए लेकिन अगर एक पहचान बने कि ये जा रहे हैं चिंता मणी पाश्वना धवगवान के भग अभी आदरनी प्रफेसर साहब क्या बोले कि इनकी विनम्रता को देख कर लगता नहीं है कि बढ़ान नहीं तो प्रफान थोए आकड़े रहते हैं तो ये पहचान कमाई है ना स्वभाओं से तो मेरा कहना है पहचाना जाओ जग में तेरे ही नाम से तेरे ही नाम से तेरे ही नाम से पहचाना जाओ जग में तेरे ही नाम से तेरे ही नम से खुद को तेरा दीमाना बतलाओ शान से ना करना कभी कटोती ना करना कभी कटोती मेरे हिस्से के त्यार में कभ महर लगेगी तेरी खड़ा इंतजार में एक चित्ती भिजवाई है रभ तेरे दर्बार में कभ महर लगेगी तेरी खड़ा इंतजार में एक चित्ती भिजवाई है दूसरी बात क्या लिखी है चिख्थी में जिस रास पे पर भी चलू तेरा ही साथ हो सुक दुक में मेरे शीश पे तेरा ही हाथ हो तेरा ही हाथ हो तेरा ही हाथ हो सुक दुक में मेरे शीश पे तेरा ही हाथ हो तेरा ही हाथ हो अपना बनाए रखना अपना बनाए रखना पराए इस संसार में तब महर लगेगी तेरी ख़डाई इंतजार में एक छिटी भुजवाई है रहो तेरे दर्बार में कब महर लगेगी तेरी ख़डाई इंतजार में तेक छिटी भुजवाई है रहो तेरी ख़डाई इंतजार में फॉजवाई है जो चौथी और अन्यमाथ है आप समझो पहली तीने बाते अगर जाने भी दो तो जब-जब प्रभु की प्रतिमां दिखें जब-जब मंदिर में पहुंचो तो ये चौथी बात एक बार नहीं सो बार नहीं घजार बार नहीं जब तक जीवनें यह दोहराते रहना सबसे जरूरी बात अब यहीं है क्या कहना है कर अगर सताएं मेरा धैर ना तूटे कर अगर सताएं मेरा धैर ना तूटे कभी देव शाष्त्र गुर्यों का आधार ना छूते कभी ते विशायस्त्र गुरुओं का आधार ना चूटे मरते तम तक रहिश्रत्था केवल नमकार में कभी महर लगेगी तेरी खड़ा इंतजार में एक चिठी विजवाई है रखो तेरे दर्मार में कभी महर लगेगी तेरी खड़ा इंतजार में एक चिठी विजवाई है रखो तेरे दर्मार में कभी महर लगेगी तेरी बड़ा इंतजार में किसको भीज़ने जित्ती चारे बात में ने कहीं अजिन इनको भीज़ने उठा तुना दुनों हाथ एक लाइन गाओ अरे उचे हाथ सुनों अब जब कभी धर्म की बात हो महफिल की बात हो धर्म की अब हाथ उठाने को कोई कहें ताली बजाने को कोई कहें तो संगोज मत करना बड़ी शक्ती आपके अंदर अभी पिछले दो महीने में पूरे विश्व ने देखा कि जेनों में कितनी शक्ती है आपका एक भाई साथ आग दिन तक बिना अन बिना जलके वैठा रहा वहाँ अभी तो के वाल ताली बजाने है या वो भी भक्ती में उधाता रहा एक चित्ती भिजवाई है एक चित्ती भिजवाई रभूते कब महर लगेगी तेरी बड़ा इंतजार दिये कब महर लगेगी तेरी बड़ा इंतजार में तो बुलिये चिंता मने श्री पार्श्वनात भगवान कीज़ बुलिये जिनशासनी हंसासनी राज राजेश्वरी महादेवी पदमावती माता कीज़ इतने सुन्दर भक्ती करने वाले चिंता मने पार्श्वनात भगवान और उनका मोक्ष धाम सम्मेशिखर इसका क्या महत्व है क्या जगा है हम सब के दिल में हर एक जैन के दिल में ये तो पूरे देश ने और पूरे विश्वने देखार तो आप तो ये पूछना बेकार है कि बाबा पार्शुनात सावलिया का दिवाना कौन-कौन है लेकिन फिर भी जो है वो एक बार जैकार अंतर से लगाए जो जैकार वहां स्वन भद्र कूर्ट तक पहुँचें और दो हजार तेईस का बुलावा जल्दी से जल्दी आजा दिवाने हैं और आपके दर्बार में आना चाहते हैं क्या कहना है उस भक्ति के साथ फिर आगे आपको एक नया गीत और सुनाता हूं जिसका इंतिजार यहां पर बहुत लोग कर रहे हैं है ना मुझे मालूम है तिखाल वाले बाबा के भक्त तो पूरी दुनिया में ऐसे पाए जाते हैं आप एक पत्थर मारों और किसी को लगे उससे पूछो किसके भक्त वो तो बोलेगा दिल्ली में तो कम से कम बाबा तिखाल वाले बाबा तिखाल वाले की क्या बात है बहुत सुन्दर फिलान सारे दीवानों की और से बाबा के चर्णों में अर्जी तर चाहिए कि तूटे ना कभी भी फिर ये सिलसिला हां ये सिलसिला प्रभु पार्शुक तुमसे ये वर चाहिए ये तर चाहिए अब यहां पर अच्छा ये एक जैसी साड़िया वाली तो नहीं है लगा नहीं मुझे भेक्ती से उड़ जाओ जड़ा दिवाने हैं दिवानों को ये तर चाहिए तुमारी प्रपा की नजर चाहिए तुपे नखा भी बी फिर ये सिलसिला प्रभु आशु तुम से ये बार चाहिए ये तर चाहिए तुम्हारी प्रुपा की नजर चाहिए ऐसे रिचाएंगे तुम्ही छोड़ कर और जाएं कहाँ कि फर्यात अपनी सुनाएं कहाँ कि जो कुछ मिला है तुम्ही से मिला है जो कुछ मिला है तुम्ही से मिला है तो अब जाके छोली फैलाएं कहाँ सुने ना चाहे कोई अगर तु सुनी दुदी ना चाहे कोई मगर तु सुनी दुआओं में ऐसा असर चाहिए ये दर चाहिए दिवान है दिवानों को ये दर चाहिए तुम्हारी रुपा की नजर चाहिए ये दर चाहिए ये दर चाहिए लगी तुमसे भगवन कुछ ऐसी लगन तेरा नाम ले लेके रहते मगन हा रहते मगन लगी तुमसे भगवन कुछ ऐसी लगन तेरा नाम ले लेके रहते मगन हा रहते मगन क्या व्यापर परिवार क्या जिन्दगी है व्यापर परिवार क्या जिन्दगी है सब पे तेरा ही तेरा ही करम जिससे तो हमेशा मेरे सगसग चले जीवन की ऐसी दगर चाहिए यह दर चाहिए पीवान है पीवान को यह दर चाहिए यह दर चाहिए तो मारी कृपा की नजर चाहिए नजर चाहिए पीवान को यह दर चाहिए यह दो तीसरी बात आप जड़ा देखना हैं गाता कौन-कौन है मेरे साथ कि जोरी में दॉलत मिले ना मिले, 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 किस-किस का काम चल जाएगा बिना दॉलत के जड़ा बता से दू यह चाहिए ही सबको अग एक हाथ नहीं उठा रहा है अरी यह तो इसलिए उठा रहे हैं कि आप अप नहीं चाहिए पहला ही भात है इनका उठाना तो बनता है वैसे दिल्ली पर बावा की बड़ी करपा है आप आप आगे की इक्षाएं मत करो पूरी करपा है वो रुक भी नहीं रही है चंता की बात नहीं है इसलिए कभी कोई कुछी है तो बिना डर के उठा दिया करो हाँ बिजोनी में गालत मिले न मिले न गदरी मुझे शान व शामत मिले न मिले न मिले रहूँ बन के सिवत तेरा और मैं भालू कुझे कोई शोहरत मिले ना मिले के तोरे ही भरों से प्रजुटक टा रही तेरी ही भरों से पेटो कटता ड़े जीवन का ऐसा सफर चाहिए ये कर चाहिए जीवादी है दिवादों को ये बन सभी ये वे दर चाहिए उहारी रिपा के नजर चाहिए नजर चाहिए रहे वाल सावलिया पाश्वरा सिभगवादे की रहे कभी लड़ खड़ा है अगर ये कदम तभी लड़ खड़ाएं अगर ये कदम सताएं कभी गर जमाने के गम तेरा एक सहारा अगर मिल गया तेरा एक सहारा अगर मिल गया पिरे भी तोफल में समल जाएं हम के चाहे साथ छोड़े जमाना प्रभू के चाहे साथ छोड़े जमाना प्रभू तेरा एक दोफ़ शीश कर चाहे ये दरचाई है दिमाने है तेरा मिल गये दरचाई है ये दरचाई है तुम्हारे करपा की नजर चाहे ये नजर प्रचाई है और जब करपा हो जाती है ना तो जीवन एक दम बदलता है मुझसे सब कहते हैं और मैं मानता भी हूँ कि बाबा तिखाल वाले की करपा मेरे जीवन में बहुत-बहुत-बहुत बड़ी है और जिस दिन से करपा हुई है आप सबने अपने दिलों में मुझे थोड़ी- इस नभी शाहग्रा को आते-आते भी अब तो कई साल हो गए तो मेरी लगातार जो यात्रा चल रही है इसके प्रत्यक्षदर्शी आप भी है तो आज आपके सामने बाबा से गुन्हा एक बात दोहराता हूं जो हमेशा आजकल कहता हूं क्या ये तेरा खोटा सा सिका ये त ये तेरा खोटा सा सिका चल परा तेरे नाम से मिल गई पहे चान जगुने बस तेरे कुन गान से मिल गई पहे चान जगुने बस तेरे कुन गान से वे तेरा खोटा सा सिका चल परा तेरे नाम से हाँ हाँ एक सवाल है आपसे भी पूछते होंगे लोग मुझसे भी पूछते हैं क्या सवाल है पूछते हैं लोग मुझे से राज इस मुस्कान का पूछते हैं लोग मुझे से राज इस मुस्कान का पूछते हैं लोग मुझे से तेगलो घब हाँ ये तेरा घौताा सटता चल परा तेरे नाम से ये तेरा घौता सटता चल परा तेरे नाम से वो लो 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 लोग बाहा है तो इसने दासे नहों भाई भागी की गारी में हो जब पुन्य के पहिये लगे अगर आपके मुख से कभी भी ये बात निकलती हो गयारे मेरी तो किस्मत ही खराब है तो ये लाइन आपके लिए है अगर आपको ऐसा लगता भी हो कि मेरी तो किस्मत ही खराब है उस किस्मत की जो गारी उसके पहिये चेंज कराओ के बल और उसमें पहिये लगाओ काई के, पुन्य के पहिये, अब पुन्य के पहिये पताएं कैसे लगते हैं, आप किसी भी परिस्थिती में हो, किवल एक काम करना शुरू कीजे, जिनेंद्र देव की श्रद्धा पुर्वक भत्ती करना शुरू कीजे, वो पुन्य जब गाढ़ा ह होता है ना और आपके भागी के साथ जब जुड़ता है फिर देखिए जीवन में कैसे चमतकारिक बदला होना शुरू होते हैं तो भागी की काड़ी में हो जब पुण्य के पहिये लगे भागी की काड़ी में हो जब पुण्य के पहिये लगे रासिता के साभी हो पर, रासिता के साभी हो पर, कटता है आराम से रासिता के साभी हो पर, कटता है आराम से ये तिरा खोटा ससिखा चल पड़ा तेरे नामसे ये तेरा खोडा सा सिखा चल पड़ा तेरे नाम से मिल गई तेरा खोडा सा सिखा चल पड़ा ते नाम से मिल गई तेह जान जग में बस तेरे गुनगार से मिल गई पड़ा तेरे नाम से ये खोडा सा सिखा चल पड़ा तेरे नाम से ये खोटा सिखा दिख रहा है आपको? ये खोटा सिखा है? एक बार चोड़दार ताली हो जादो ये तो अब हीरा बन गया है ये खोटा नहीं है सिखा क्योंकि सभी गुरूओं का असिर्वाद हमारे रूपेश भाई के उपर पूरी करपा, चिंतावणी पार्षनात, धनेंद्र पद्मावति माता और अभी हुंचा जी मैं भी जैसा बताया मा के चड़ों में बैट करके जो गुणगान करने का आनंद आया वह ये कलगी था अजबी रजा रहा था, रूपेश भाई और मैं दोनों ऐसा आनंद आ रहा था, उठने का मन नहीं कर रहा था, लेकिन सुबह की फ्लाइट थी इसलिए जल्दी खतम करना बड़ा परो रहा हूँ तो आईएगा हमारे वीज रूपेश भाई के साथ, और वैसे भी सभी गुरूओं का आसिरवाद रहता है हमारे वीज परसांत भाई, यहाँ पदा रहे हैं, थोड़ा सा लेट हो गए थे, आईए गए बाद जोड़ दार तालिवे जादो परसांत जी के लिए, बहुत सु जबल पूर से, मनो जी तोड़ा तिलक करेंगे, हाँ, तोड़ा सही कर दो याद, आजावाज आईए गाजैन मिलन परिवार, और उपेश भाई, एक जैन मिलन, महीला जैन मिलन, महीला जैन मिलन की भक्ती तो होगए या आप सावभा की संसकार मंच की भक्ती बागी, एक इ कोई बात नहीं हम दो गीतों के साथ चुन्ड़ी चड़ाएंगे माता की लेकिन माता का आवान करने के बाद अभी माता जी जरा गई है ब्यूटी पार्लर में उनको कहीं जाने के अविश्यक्ता नहीं सोला शुरंगार लेकर उनके पीछे लोग दोड़ते रहतेंगे बस सुड़ार कर ले मा तो बिलकुल हमारी अरजी हमारी बिन्ती हमारी प्रहर्थना सुटी करें मा इस दरबार में उनका आगमान हो इसके पहले तिखाल वाले बाबा जी मनोज भी है कुछ कह रहे हैं जी मनोज भी है बिल्कुल सम्मेश चिखर जी स्वारी संजे भी अभी मैं संजे नाम सही ले रहा है इन्होंने कंफ्यूज शमा कीजिए तो मैं सम्मेश चिखर की और चलूँगा एक्शुली हमारे बहुत सारे भाई यहाँ पर खड़े हुएं बहुत देर से इनकी इक्षा है कि तिखाल वाले बाबा के चरुणों में चलें हमारे दितेश भाई प्रतीक भाई गौतम पुरी से लक्ष्मी नगर से संजे भाई मनोज जी सचिन भाई वरुन भाई कहा है वरुन भी है होंगे आस-पास होंगे आवाज उन तक चली जाएगी तो जितने लोगों रत्मत्रेविशे ग्रूप अच्छा क्या बात है ये तो वो ग्रूप है जहां प्रभू की भगती है वहाँ पर रत्मत्रेविशे ग्रूप है तो हमारे समी साथी जिनोंने बाबा तिखाल वाले के दर्षन किये हैं सबके दिलों की धर्कन बना हुआ और वास्तविक्ता में बात भी कुछ ऐसी है कि बस ये दो पंक्तिया जीवन में गाते रहिए मैंने एक बात मेरी माननिता है बलकि माननिता क्या है ये तो सत्य है इस मानाव जीवन का सबसे सार्थक परिणाम क्या हो सकता है कि सबसे सार्थक परिणाम इस मानाव जीवन का हो सकता है कि अगर आपने जैन बनकर जन्म लिया है तो जीवन में कभी इन सारे वस्तरों का त्याग हो दिगंबर मुद्रा धारण करें और जब मृत्यू को प्राप्त हों तो समाधी मरण के साथ प्राप्त हों ये जीवन की सबसे बड़ी सार्थकता है लेकिन इतना पुन्य सब लेकर आते नहीं हैं कि दिगंबर साधू बनकर पूरी चरया पुर्वग अपने प्राण त्यागने का अवसर मिले सलेखना का मौका सबको नहीं मिलता तो एक दूसरा option और है आपके पास कि मृत्यू अगर हो तो ऐसी हो कि सलेखना से कम ना हो तो बस कही न कहीं वही भाव इस गीत में है इस गीत के साथ आगे चलें और उसके बाद फिर हम मापतमावती का इस दरबार में आभान करेंगे कितना है कि यह जट्र में हर महीने महिने मेरी एक हाजरी हो अही छत्र में हर महिने मेरी एक हाजरी हो हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखरी हो हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखरी हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखरी हो मुझे वही रोक लेना अही छत्र में हर महिने मेरी एक हाजरी हो हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखरी हो हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखरी हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखरी हो मुझे हो आपान जिससे तिनी भी मात आएं मेरी खौइश है बाबा जिससे तिनी भी मात आए मेरी खौइश है बाबा जिससे तिनी भी मात आए सर जुका हो चर्णों में और जुका ही रह जाए मेरे पुन की जग में न को बराबरी हो मेरे पुन की जग में न को बराबरी हो मेरी खौइश है बाबरी खौइश है बाबरी हो मेरी खौइश है जुका हूएश है बाबरी हो मेरी खौइश है बाबरी हो जग्जका है बाबरी हो हुआ है जुछ बार खड़ारे एंडर करते हैं एस भर खडले करते हैं जुछ आ एक पर खडले हैं भावक मत अपनियु बावचर करते हैं जार इस नश्वर काया की जिस पल भी शाम ढले इस नश्वर काया की जिस पल भी शाम ढले आँखे हो तेरे मुखपे मन हो चरणों के तले कर देखे कैसा घृष्ष्य है कामारों में सिंद्धिगी में कलाकार व्यूंट विश्य रूफ से यह बात हमिशह कहते हैं स्वर्गिय डीपी कोशिक साहब हमेशा कहा करते थे कि प्रभू जीवन जितने भी दिनों का हो लेकिन अगर मौत आए तो जिस दिन स्टेज पर बैठा हुआ प्रभू की भट्ती कर रहा हूं बस उसी दिन मौत आना और यकीन मानिया उनके जीवन में हुआ भी ऐसा कि प्रभू की भट्ती करने के लिए नाटि का प्रारंब करने के लिए बैठेते नमोकार का जाग क्या और वहीं के वहीं मिट्टी हो गए ऐसी मौत भी भावत मुश्किल से मिलती है तो बार-बार प्रभू से कहना इस नश्वर काया की जिस दिन भी शाम ढले आँखें हो तेरे मुख पे मन हो चर्णों के तले सेवक पर मालक की खिश्की दया भरी हो सेवक पर मालक की खिश्की दया भरी हो मुझे वही रोक लेना जब सास आखिरी हो मुझे वही रोक लेना जब सास आखिरी हो तीसने बड़ी महत गून बात मांगनी है बाबा से गयना है कि मेरी पूजा प्रार्थना का मुझे इतना फल देना जब तक ना मुख्ष मिले मुझे जैनी कुल देना हर जनम लिखी तेरे चरिमों की चाकरी हो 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 हर जनम लिखी तेरे हर जनम लिखी तेरे बहले वर दिखाल वाले बाबागी है उड़ागी आप सब की ओर से अब अन्तिम पंक्तियां मेरी ओर से मेरे लिए एक्स्क्लूसिवली क्या तन्य पिंजिने से बाबा जब उड़े प्राण पंची तन्य पिंजिने से बाबा जब उड़े प्राण पंची मेरे मुख पर रहे तेरे भजनों की कोई पंची मेरे मुख पर रहे तेरे भजनों की कोई पंची मतन्य पिंजिने से बाबा जब उड़े प्राण पंची तेरे मुखते रहे तेरे बजनों की कई बंदी कायाश थिल हो चाहे परचेत ना खरी हो कायाश थिल हो चाहे परचेत ना खरी हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखी हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखी हो आही छत्र में हर महिने दी मुझे के हास गी हो मुझे वही रोक लेना जब सांस आखी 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 हो मैं सुनाओंगा वो लेकिन मुझे लगता है कि क्रम ना टूट जाये कि उन्हें इस दर्बार में बुलाना है हाँ वो ही सुनाओंगा तुम जिसके लिए परिशान हो वही सुनाओंगा है एक बार प्रेले एप शांप लगाओ एप शांप मेजर एगया माइनर करो अच्छा ओहो वाँ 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 बहुत बढ़िया आओ आज माता के दर्बार में तुमारी भी हाजरी होने चाहिए जी कर लो हाफ नूट बढ़ा लो एक इतिहास था हमेशा गाया जाता था और अब उससे बढ़ा इतिहास बना है पूरे भारत वर्ष में पूरे भारत वर्ष के संतों के इतिहास में केवल एक मात्र मलप्पजी का ऐसा परिवार मिलेगा जिसमें माता पिता चार पुत्र और दोनों पुत्रियां सब के सब दीक्षा धारण करके धर्म के मार्ग पर सेयम के मार्ग पर कहे कोई जल्दी और उनमें से कोई थोड़ी देर के बाद लेकिन ये एक मात्र ऐसा परिवार गिना जाएगा पूरे हिंदुस्तान में जिसका कोई भी सदस्यत बिना दिगंबर दीक्षा के अपने जीवन का समापन जिन्होंने नहीं किया तो ये गीत हमेशा हम गाते थे तीनों भीया निकल गए बस उसमें मैंने एक पंक्ति जोड़ी है आज पहले दो पंक्तिया केवल वह सुनाता हूं आपको बल्कि केवल दो पंक्तिया ही मैंने लिखी पूरा गीत लिखा भी नहीं हमारे सौरा बहुत देर से वहां से आचार गुड़ेव के चुरणों में पंक्तिया समर्पित करना चाहता है कि विद्या समय योग में अभू उत्कृष्ट भी नाम जुडे उत्कृष्ट मालूम है कौन है उत्कृष्ट सागर हाँ कि विद्या समय योग संग अभू उत्कृष्ट भी नाम जुडे तीनों भाईया तीनों भाईया के पीछे चौथे भी निकल पड़े तीनों भाईया के पीछे चौथे भी निकल पड़े देखा ये इतिहास जिनों ने उनके भाई बड़े तीनों भाईया के पीछे चौथे भी निकल पड़े तीनों भाईया के पीछे चौथे भी निकल पड़े तीनों भाईया के पीछे भी निकल पड़े इसके बाद मापदमावथी के आभान के साथ पुना भक्तिगी शुरुदा करेंगे तो लगाईया तीनों भाईया संयम सारभ साधना जिनको करेंप्रना त्यागत पस्यां तीर्थ का विध्या सागना दिल्ली महानगर में आचार गुर्देव के चरन तो नहीं पड़े लेकिन गुर्देव की राहों में अपना दिल भिछाने की ताकत अगर कोई रखता है तो वह दिल्ली वाले रखते हैं तो आप जरा भक्ति हो कोई हाथ खाली न रहे कोई हाथ बंधा न रहे भक्ति में गुर्देव की चरन वान ट्यू त्री हो गाओं से दिल गाओं गाओं सद लगाके विद्याधर को प्रणा आचार गुर्वर विद्याधर को प्रणा चोटी सी उमर में जिसने घर छोड़ दिया ऐसे बाल ब्रह्म चारी और योगे को प्रणा घर से दिखल कर जुस पर त्यागी बने चले उस प्रण प्रण कोईने कारी डगर को प्रणा माचार गुर्वर विद्याधर को प्रणा माचार गुर्वर विद्याधर को प्रणा त़ योडोड़ त छोड़ो करता है गोदे में जिसकी तुमने गुरुवर जनम लिया उस श्रीमती माता की गोदे को है प्रणा उंगली बकड कर जिसकी बचपन में तुम चले पिता श्रीम लप्पाजी को वन्दन और प्रणा माती में खेल करके जहां तुम बड़े हुए उस सदिल लगा की पावन माती को है प्रणा घर त्वार छोड़ कर सब जिस पल में चल दिये उस पावन वेराग्यकारी घजर ओ प्रणा शिवपुर का मार्ग जिसने एक पल में पा लिया ऐसी अलोकिक तेरी मेजे ओ प्रणा आचार गुर्वर विप्यासागर को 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 प्रणा मंगल विहार में जहां तेरे चर्ण पड़े मंगल विहार में जहां तेरे चर्ण पड़े उस जगा उस यली उस पगल को प्रणा जिस भी जगा किया है चातुरमा से है गुरू उस का उस शह है उस नगल को प्रणा आचार गुर्वर विप्यासागर को प्रणा आचार गुर्वर विप्यासागर को प्रणा बले संत्य शुरमनी आचारी गुरुदेव श्री विद्या सागर जी महामनी राज की लेकर के दीक्षा जिसते गुरुबर तुमू चले उस पुन्यकारी दिन को है लाखों प्रणा सैयम कवरत धारन कर हाथों में थाम ले कल्यानकारी उस पेक्षिका को प्रणा तप से तपा कर जिसको कुल्दन बना लिया परिशेह सहने वाले उस तन को प्रणा जीव दया और करणा जिन से हज़र रही ऐसे ये नैने रूपिये निर जय को प्रणा ऐसे अमोल हीरे ऐसे अमोल हीरे को जिसने पहचान लिया ऐसे तुभार गुर्वर ज्यान सागर को प्रणा आचार गुर्वर विध्या सागर को प्रणा प्रणा आचार गुर्वर विध्या सागर को प्रणा निर्दोश पाले गरे चर्या का जागते सोते संत विध्या सागर जैसे भरती पर कब बार बार नहीं होते जय जय गुर्वर जय हो गुर्वर ताइंचन योग में योग तो असंभवी है भगवान को पाना पुन्यों बैसे होता धरा पहे ऐसे संतिकाना जिसमें तीर ठंकर किछाया तेज अद्भुत है सबाया वित्या सागर पालिये तो अहवीर को पाया जिनको सुनाते व्यथा मुख पशु भी रोते रोते संत वित्या सागर जैसे घरती पर वक्त बार बार नहीं होते जय जय हो गुर्वार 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 जय हो मेरे जीवन को पहला आकार देने वाले आचायरी गुरुदेव श्री देव नंदी जी महामुनी राजी जिनोंने मुझे तब परखा था जब मैंने कभी घुद भी नहीं सोचा था कि मैं कभी आप सब के सामने ऐसे खड़े हो कर कभी मंचों पर गा रहा हूंगा उन्होंने त अशिर्वाद भी दिया मंच भी दिये पहचान भी दिये और मैं आज जो कुछ भी बन पाया हूं केवल और केवल वो पहले दिन का जो अशिर्वाद है वो अब तक मेरे साथ चल रहा है और जितने करुणा वो बरसाते हैं इतने महान आचारे होने के बाद उसका कोई सानी नहीं है मैं मुझे मालूम नहीं कि आप मैंसे कितने लोग आस तक उनके दर्शन कर पाए हैं लेकिन जिंदिगी में जब भी आपका सौभा की जाकरित हो आप एक बार आचार देवनंदी जी के चरणों में जाकर देखी आपको मालूम लगीगा कि कलियुग में ऐसे महान वात करनी होगी कि हमारे पंकजी हमारे गुरुभाई उनका अग्रह है तो नका अग्रह टाला नहीं जाएगा बुरुदेव के चरणों में हां बिल्कुल आई विल्कुल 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 दो अँट एलगों इन एलगा है मेजर तो गुदेव को याद करके कहना है कि दिन भी भूला रात भी भूला भूल गया जग सारा तू लगता है प्यारा है तू लगता है प्यारा बस तुझको ना भूलू गुरुवर मैं हूँ दास तुम्हारा तू लगता है प्यारा है तू लगता है प्यारा है फस तुझको ना भूलू गुरुवर मैं हूँ दास तुम्हारा तू लगता है प्यारा है तू लगता है प्यारा पहली बात कहने है पुझ गुर्णेब को याद करते हुए दुनिया से मुझे क्या लेना तु ही है दुनिया मेरी दुनिया से मुझे क्या लेना तु ही है दुनिया बेरी तो जहां का प्यार मिला है मुझे दो आखों में तेरी तो जहां का प्यार मिला है मुझे दो आखों में तेरी दुनिया से भला क्या लेना तु ही है दुनिया मेरी दो जहां का प्यार मिला है मुझे दो आखों में थी होता रही नजरों को हर दो होता रही नजरों को हर दो तेरा एक नजारा तू लगता है त्यारा पस कुझ को ना भूलू गुरुबर मैं हूँ दास तुमारा तू लगता है त्यारा, है तू लगता है त्यारा के नहीं नहीं भागिये के मुझे को चिंता है नहीं भागिये के मुझे को चिंता तू है मेरा भाग विधाता जो लिखा नहीं किसमत ने तुझसे लिखवा ले जाता क्यों भागिये के मुझे को चिंता तू है मेरा भाग विधाता जो लिखा नहीं किसमत ने तुझसे लिखवा ले जाता मुझे को मिला ओखात से बढ़के हर दम तेरे द्वारा तू लगता है प्यारा बस तुझे करना भूलू गुरुवर मैं हूँ दास तुभारा तू लगता है प्यारा अज दिन भी भूला रात भी भूला भूल गया जग सारा तू लगता है प्यारा अज दिन भी भी भूला जगता है प्यारा प्रग्या स्रमान सारत्वत अचारी गुर्देश्वी देव नंदी जी महामनी राज की जाहो बहुत सुद्दर धनिवाद पंकज भी आओ आपने आपकी बहाने मैंने भी पूजी गुर्देव का स्मरण कर लिया यहां से बहुत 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 जिसकी कोई तुलना नहीं हो सकती ऐसा चली संजय भीया ने कह दिया है कि जब तक हम मा का इंतिजार कर रहे हैं बलके भी शाइश दर्वार में तो वह पंक्तिया गादी जाए जिसके बिना भजन संध्या धूरी रह जाएगी सबके दिलों में वह पंक्तिया बसी है तो कुछ पंक्तिया मिला जुला के उस गीत की पहुंच जाए के पास फिर मैं पहां चली गए भाई सब चली तो नहीं नाराज होके हाँ वह माता के आने की बात चुनी तो तभी चलाए जाए कि जमाता के दर्वार में आगवन अभी समय है क्या और हुआ हुआ है कि दो तीन साल बाद तुम्हें आया भक्ती हुई और निशा जी ने पूरा समय बैठे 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 निकाल दिया प्रभो के दरबार में एक भक्ती नहीं की इतिहास बन जाएगा वीडियो वाले हैं इसलिए मंच पर अपनी सक्षियों के साथ हुआ जाओ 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 हाथिये फैले रहते सामने तेरे हुआ तुने खूब दिया भगवान तेरा बहुत बड़ा एहसान तुने खूब दिया भगवान तेरा बहुत बड़ा एहसान तेरा बहुत बड़ा एहसान तुने खूब दिया भगवान मांगते रहते तुज से साज समेरे हाथिये फैले रहते सामने तेरे हाथिये फैले रहते सामन तेरे तुने खूब दिया भगवा, तेरा बहुत बड़ा एसा, तुने खूब दिया भगवा, तेरा बहुत बड़ा एसा, तुने खूब दिया भगवा, तेरा बहुत बड़ा एसा, तुने खूब दिया भगवा, केना है लाग है मुझे वदिल खाली जेव थी मेरी दर दर भटकता था मैं लाग है मुझे वदिल खाली जेव थी मेरी दर दर भटकता था मैं घर दर भटकता गैरों की क्या कहूं अपनों की आगों में रह रह खटकता था मैं रह रह खटकता चारों तरफ थे मेरे लुब के अंडे आखिर में आया बाबा काम तुमें आखिर में आया बाबा काम तुमें लुब के अंडे किस-किस के काम आये हैं बाबा जीवर में उठा तो रहां तुने खूब दिया भगवला तेरा बहत बना आयसा तेरा बहत बना आयसा उन्हें खूब दिया भगवला लड़ खड़ा गया अगर मैं जीवन की राह पे तेरा सहारा मिला तेरा सहारा लड़ खड़ा गया अगर मैं जीवन की राह में तेरा सहारा मिला तेरा सहारा मुझसे दो कदम आगे पिसमत चली मेरी पांके इशारा तेरा पांके इशारा देने को कुछ नहीं है पास दे तो आसु चढ़ा देता हो चरणों तेरे तो आसु चढ़ा देता हो चरणों तेरे तुने घून दिया पगवा तेरा महत बड़ा ऐसा तेरा बहुत बड़ा ऐसा तुने खूबतिया बगवार तेरा बहुत बड़ा ऐसा कर बहुत बड़ा ऐसा तुने खूबतिया बगवार सावलिया तेरे प्यार ने दीवाना कर दिया मुझे दीवाना कर दिया नहीं भी लागना जिया तुझे दीवाना कर दिया, एही भी लागना जिया हो सावलिया तेरे प्यार दीवाना कर दिया सावलिया तेरे प्यार तेरे मांग ना में छोड़ दो हो नहीं सकता प्रभू, आदत न जाए मेरी, आदत न जाए यांग नाम छोड़ दो, हो नहीं सकता प्रभू, आदत न जाए मेरी, आदत न जाए और तुझसे लेनी में, बच्चों को कभी, लाजी न आए बाबा, लाजी न आए दबा जा रहा हूँ मैं तो कर्जे में ते, एहसाने कितने बाबा, मुझ पेह ते तुने खूब दिया बगवा, तेरा बहुत बड़ा ऐसा देगो जितने लोग एहसान फरामोश हो, वो हात बादो, और जेब में डालो, और जितने एहसान बंग हो, दो लाइने जरूर काते जाओ तुने खूब दिया बगवा, तेरा बहुत बड़ा ऐसान तुने खूब दिया बगवा, तेरा बहुत बड़ा ऐसान केना है लायक नहीं था मैं इतने के है प्रभू जितना दिया है तूने जितना दिया है लायक नहीं था मैं इतने के है प्रभू जितना दिया है तूने जितना दिया है सुने से जीवन में तुने खुश नसीबी का रंग भर दिया है बाबा रंग भर दिया है खाली मुझे तरसे तु अब ना लो गागा इतना हसाया तुने अब ना लो गागा तुने खुव दिया बढ़ा तेरा बहुत बढ़ा एसा तुने खुब दिया बढ़ा तुने धूब दिया वगवार, तेरे बहुत बड़ा एसा, तुने धूब दिया वगवार हबाबा, हबाबा तेरी रह्मतों का, हबाबा तेरी रह्मतों का, हुआ ऐसा ऐसर खुशिया पता पूछती, मेरा धूनिती है घर, बश्या पता पूछती, मेरा धूनिती है घर हाबाबा तेरी रहमतों का हुआ ऐसा से हाबाबा मेरी रहमतों का हुआ ऐसा से हश्यां पता पूछती मेरा धूदती है घर हाबाबा जो कुछ भी चाहा मुझे मिल रहा है कोट में उठाए मुझे भाव किच रहा है कोट में उठाए मुझे भाव किच रहा है जो कुछ भी चाहा मुझे मिल रहा है कोट में उठाए मुझे भाव किच रहा है बाबा तेरे ही भरों से कट रहा है सफर बाबा तेरे ही भरों से कट रहा है सफर खुशियां पता पूछती मेरा दूढती अगर मेरा दूढती है घर हो बाबा मुली चिंतामनी श्रीपाश्वनाथ भगवाने की अब उनकी जैकार कीजिए जिनका अगमन होने वाला है इस दर्बार में सांगन में मुली महादिवी पद्मावती माता की श्रीशना के साथ की मां हम आपको पुकार रहे हैं और मां हमारी पुकार सुनकर हमारे इस दर्बार में आपको आना पड़ेगा और जब मां आएंगी तो देखिए आप सभी आनंद से विवोर होकर उल्लास के साथ पुरी उर्जा और पुरी चितना से मां की आगवानी करेंगे कोशिश करेंगे कि अपनी जगे पर बैठे रहे हैं यदि खड़े होने की आपकी विवस्ता है तो किसी भी विवस्ता को अविवस्ता में बिल्कुल नहीं बतलेंगे बड़े तरीके से बड़े सलीके से सबी लोग मां के दर्शन करते चलेंगे और आईए भजनों के माधियम से अब मैं फिर रूपेश जी से आग रहे करना हो कि मां की आगवानी मां का हवान आप उन शब्दों के माध्यम से उन रचनाओं के माध्यम से करें जो आपने साक्षात मां का जो हुंचा का दरवार है उस दरवार में आपने हवान किया था और यूं लगा था कि माँ आप तो प्रतिमा सरूप है और प्रतिमा का जो अतिशा है विरूपेश जी ने हमें बताया क्या है मुझ की ने हमें णियुत तो गले यूज कि मुझा बभादा लोर आप रहें चित्या राक दुथ उर कि के राकिन धु़ित मुझा रहें ब бол wichtig कि api इंच एंच क्या चुट मुझा लें ऑुगा के रहें बताया dimä तो इंच गले हमें有一ग है जन दों खनात घंच Am आप सामने कोई और अब जाएगा Please सबीन कम साईड़ कर करके बैट जाए है सब भी लोग साइड होकर बैठ जाएं अपने स्थान पर बैठ जाईए जहां आपको जगे पिल रही है तुम्हें दिल ने पुका रहा है एक बार चली आओ एक बार चली आओ एक बार चली आओ एक बार चली आओ एक बार ना जाओ प्यासी न अखियों पर अभुआ और न तरसाओ एक बार चली आओ एक बार चली आओ हमने तेरी चाहत में जारा जग छोना है हमने तेरी चाहत में का राजग छोना है हमने तेरी खादी हर रिश्टा तोरा है हमने तेरी खादी हर रिश्टा तोरा है तुमा बेने मेजियों कैसे तुमा बेने मेजियों कैसे किसारी बेने तेरी चाहत बसे जगता है दो बेने तोरा होना है खादी जाम कैसे वी जाँ देगे तेरी उष्टा है यह सहिं एक बार चुमा एक बार इंगा लेने लिकें, बार के तो रोलू में, तेरी बोग मैं सरी रखिकें, इंची देर पासलू में तेरी बोग मैं सरी रखिकें, इंची देर पासलू में, तेरी बार से न मर जाओ तेरी बार से न मर जाओ, इतिना भीना तेरे साओ एक बार इचा दिया, एक बार इचा दिया तुम्हें देखता हो, ता लगता है ऐसे, के जैसे युगों से, तुम्हें जानता हो अगर तुम्हें देखता हो, ता लगता है ऐसे, के जैसे युगों से, तुम्हें जानता हो अगर तुम हो साओ, मैं प्रासी यहें हो, अगर तुम्हें बार इचानता हो, तुम्हें देखता हो मेरी मार तेरे बेनी लगे सुना दर बार मेरी माँ आजा मूरती से बाहर एक बार मेरी माँ तेने बच्चों की है करें फुकार देख नजी ने उठा के एक बार मेरी बार तो लेबेने सुना सुना दारी बार मेरी बार आजा मोरती से बाहर एक भी बार दारी बार तो दूते महनी के हाथों में लगा तो दूते महनी के हाथों में लगा तो तो दूते महनी के हाथों में लगा तो दूते महनी के हाथों में लगा तो पैरो में तेरे माईया पाल पेहना तो दूते महनी के हाथों में लगा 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 तो दूते में लगा एक बार चलिया एक बार चलिया एक बार चलिया मैया घर आए है तेरी सक्की मंगल गाओ दी तेरी सक्की मंगल जाओ दी घर पियां पर सजाओ दी तेरी है आज मेरी मा की सवारी तेरी कई का जल लाओ दी तेरी का जल लाओ दी मा को का आठी का लाओ दी उनकी छब लाओ दी का लाओ दी उनकी चब लाओ दी क्यार क्यारी है लक्षमी जीवार हजर तार आज मरी मैया घर आई आज मारी मैया घर आई चुनी चलाएंगे ओर लगी ताने एक बज आपके लिट काने के बाद आज कल लगी कुछ और रहता ने है एक बस आपके लिद आने के बाद याद आने से पहले आ जाएए याद आने से पहले आ जाएए और फिर जाएए शाम जाने के बाद आज कल लगी कुछ और रहता ने है एक बस आपके लिद आने के बाद अब हमारा महिला जैन मिलन और जैन मिलन दोनों अपनी अपनी चुनरिया लेकर आजाएं जो उनको माता को समर्पित करनी है यह सेल्फी बंद करवाद एक बार सभी बैठ जाओ एक बार हाँ सेल्फी थोड़ी बाद हाँ अब अब आप भी देखें लोग आड़े वा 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 क्या सुन्दर रंग की चुन्री लेकर आएंगे वादा को चुन्री बेट करने के लिए इतनी जल्दी मत करो पहले भक्ति तो होने तो आरे इनों ने तो चड़ा भी दी रुको दो मिनिट के लिए पहले तो मंच से नीचे आओ सब ऐसे मज़ा ही ने आने वाला आपकी चुन्री समर्पित करने में यहाँ यहाँ नी उडारी वहाँ पर चड़ा के यहाँ बारी बारी आच्छा तो फिर वहाँ पहुचाओ यहाँ यह पीछे वाले यह जगह में भक्ति कहां से करेंगे यह यहाँ आज मंच दो इंच नीचे धसाना है मतलब चलो ठीक है लगाओ भई अच्छा मैं बावन गज की गारा था असले लेके आ गई बावन गज की बावन गज की बहुत बढ़िया चुनरिया जेपुर की चुनरिया जेपुर की मकुत में कोही दू यकुनल कानों में यकुनल पादों में बंबय के मश्यूर चुनरिया जेपुर की चुनरिया जे का जए जें पार्याल आए वाले, कार्याल आए वाले, कार्याल आए अचे बैठे मोँ भी आजो, कार्याल आए वाले माथें पर विडिया महीं आखे चम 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 के हाथों में हैं कन्गना प्यारे छन खन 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 के माथें पर विडिया महीं आखे अजी हाथों में हैं गंगना प्यारे खन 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 के अब पुकमंडल से जलक रहा है सूरज जैसादू जुनरिया जै करकी अब कुट में कोड़ी नूर है कुंडल कानों में सूरज जैसादू जुनरिया जै करकी सुंदर सुंदर प्यारा प्यारा मेरी मां का मखड़ा अजी लागे जैसे चंदा का हो तो ही तुक्रा अरे सुंदर सुंदर प्यारा प्यारा भूली मां का मखड़ा ऐसे लागे जैसे चंदा का हो तो ही तुक्रा काला तीका को ही लगा दो तुक्रा जबापाई के ज़रुर चुनरिया जै कॊंदर प्यंतर कूर हो में फुट में तो ही अतौपा रहा पूंते हैं है ठोट़ ड़का तो फजव पापाइ के मश्यूरुश चुनरिया जै कॉरुटू कि तगया ओरफ दिया हुझ दिया हुझ झाहल हुछ तुर दूर से अरजी लेकर आए है दीवाने किसके दिल में कैवा चुपा ये मेरी मया जाने किसके दुल पे का एकवा ये ग्रिमया जाने अर दूर दूर से अरजी लेकर आए है दीवाने किसके दिल में क्या है चुपा ये मेरी भई आजाने आज जो चाहो मांग वे ले दा मिल जाएगा जरूर चुनरिया जो जो पर दूर हो मुकुट में गोरी दूर है कुलनल खानों में अज जो बसके बंबाय के मशुहूर चुनरिया जो पर बंबे है जो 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 भी की ईिर वותको ड Sans कर price का想 र shipped कैसले COP की धी रे趣 और य्वे वा loop लग का उस से विफ ग्योगचा ला Certू़ मांखे पर गिविया मैया के चम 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 के आते करत दिया खईया के चब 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 के आठों में खगना प्यारी खन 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 के मुकमंदल से चलग रहा है सुर्याज जैसा दो चनरिया ने परकी बंबाई के मश्हूर चुनेरिया के पुर के चुनेरिया के पुर के आई मैया जी के द्वार, करके मैं सोला श्रिंकार, मेरी छम छम बाजे पायल, कि मेरा चम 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 के हाँ, मैं तो भक्ते में जूम के जटके नाचेगी, आई मैया जी के दार, करके मैं सोला श्रिंकार, मेरी छम चम चम बाजे पायल, मेरा चम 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 के हाँ, मैं तो भक्ते में छूम के जटके नाचेगी, मैं तो भक्ते में जूम के जटके नाचेगी, तेरी पत्मावटी मेरे मन में बसी, इन तेरे और कोई भी जच्चता नहीं, मैं तो तेरा ही नाम रत रत नाचेगी, तेरा ही नाम रत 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 नाचेगी, मअ तेरा ही नाम रत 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 के ज्रत रत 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 बसी जटके जटकेगी मेरे आंगन में मैया की जोती जली मुझे मन चाहे सौगात मा से मिली मेरे आंगन में मैया की जोती जली मुझे मन चाहे सौगात मा से मिली मैं तो शर्माओना पे अतत ना चुगी बावन गज की चुनर ओड के मतके ना चुगी बावन गज की चुनर ओड के मतके ना चुगी मेरे कारे शर्माण चुगी में तोग फो जोती जली माünde चुगी आंगन में प्राई शर्माण शर्णि मेरी बहिया ने मुझे को बुलाया है वहाँ मैं आलाधों की फिकड़ी बनाती है जहाँ मेरी बहिया ने मुझे को बुलाया है वहाँ मैं आलाधों की फिकड़ी बनाती है जहाँ बावन गज की चुनर ओर के मता के नाचुगी बावन की चुनर ओर के मता के नाचुगी रात मैया मेरे सपने में आई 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 रात में आई जब मैंया के मेरे चरने भुलाएं बाइल बजी गई और अलडबजी गई अहाँ अर्छास्त्र के पार सिना अर्छास्त्र के पार सिना जो तूनी था मेरा तो जीवन बतल के आ जीवन दद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्दद्द्द्द् जब मयागी मेरे हार पिकी भाक्ती मजी गई जब मयागी मेरे सब्दे मेरे हार पिकी जब मयागी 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 मेरे हार पिकी रसक्रापन के जब मेरे ख मेरे हार पिकी तौप आप लोई पारा देना चुटेरे अगे नागे आल बजाओ फर जाकल पैता चुटेरे अगे नागे हुआ चुपरी आला, मना चुपरी आपके नामे कर लंदार चुपरी आपके न चुपरी आला, मना चुपरी, मिपल्टा चुपरी, सुल्यॉ क्या आपके? कि अच गह हुआ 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 है दोई ताइक और जो पाला वालावाई तो यह स्टों पेरे ना कि आट रावे से ले सकते हैं पार्टा दया ढार्टा अच झाल को णाज Québec बाजे चम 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 बाजे गुंगरू पहली आरत सिरी दिल राजा भूद दिकार उतार दिहाजा ने करत मिटे मव फेरी पीसरी आरत सुर मुरेंद्रा जरब मरण जुख दूर खड़ेगा चौकी आरत सिरी उब खाया तरजन देखत वाप बलाया पाच्वी आरत साधू तुमारी उमत दिनाजन जिव अधिकारी छट्टी गारे व्रति माधारी चावक बंदो आनत कारी साथ वी आरत सिरी दिल वाणी दानत जर्र मुति जुख दानी चौकी आरत सिरी आरत सिरी आरत साधेवा जैपारस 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 जैपार वाजने की बल्ले हारिया बैद बाता दर्जरने की वलहारिया जाका में साका में बुंद भॉआ जाने लाउने दृजराने वैया दर्जरने वैया, दर्जरने वैया पीप दूप और तुसको हारने मैं दर्जरन को आयो वैया दर्शन करके माप तुम्हारे मन वाच सिब्फल पायो वादे शरीबापा दर्शन की बल हारिया परी बाहुंचा वाली दर्शन की बल हारिया जब जब पीर पड़ी भक्तों पर अच्छाप नगीने मीया रच्छाप नगीने मीरी मेरी का अभिमांग चूत कर इसके धूती दिनी वावति मापा दर्जाने की वले हार्या वादेशरी बापा दर्जाने की वले हार्या वावति मापा दर्जाने की वले हार्या नाल बंदिर वादी दर्जाने की वले हार्या आयु छत्रबादी दर्जाने की वले हार्या नभीर सादरेवादी दर्जाने की वले हार्या यापर विराजी दर्जने की वल्ले हारिया, तर्भावती माता दर्जने की वल्ले हारिया, वाता तु रया करेके तर्णों अचछुडा देना, इतिनी स्विने तुमसे चर्णों में जगा देना मा ओजिते बटी खागू, माया के देरे में, वोई नहीं मेरा है, इस तर्णों के देरे में, वोई नहीं मेरा है, तुम तीर बना देरा पिरी जिदी में तुमसे चर्णों में जगा देना जीवन के चौराहे पल, मैं सोच रहा कभू से जाओं तो किदर जाओं, जिल पूच रहा मति से उपथ भूल गया हूँ मैं, तुम राह दिखा देना इतनी सिभी ने तुमसे चर्णों में जगा देना लाखों को खुबारा है, हमको भी उबारू हूँ मजदार में है रही आ, तुस को भी तेरा दो तुम मजदार में अटका भूँ, अवतार ना देना इतनी सिभी ने तुमसे चर्णों में जगा देना जावाणी के ग्यान से सूजे लोका लोक, सोवाणी मस्तंदरे सदा दे दूधों को ए जिन्वाणी भार्की तो ही जबूदिन ने, जो तेरा सरड़े वो पावे सुक्चे सबी अपने स्थान पे खड़े खड़े नो बार नमोकार मंत्र रजाते हैं कि अजिए जिन्वाद की आर्ती नीजे सी चड़ा है सबी से बिन परशाद आर्ती ने कर झार। सबी से फरात्ता है, सबी परशाद ले करेंगे बिना परशाद लिए कोई ना जाए आप देख रही हैं पीर्थनका चैनल